नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द vichitra sakshi नामक पाठ का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन लेकर के आऊंगा, तो आज वो समय आ गया है। ध्यान रखिएगा, आज हमारी जो क्लास रहेगी वो रहेगी vichitra sakshi का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। ये परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें समय का अंतराल रहेगा कम, जिससे आप इसका कर सकेंगे एक बार में पूरा रिवीजन। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि magnet brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के शिक्षकों के मार्गदर्शन में बहुत सुंदर तरीके से नोट्स तैयार करवाए गए हैं, जो आपकी परीक्षा के लिए उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो वो नोट्स की जानकारी आपको प्राप्त करना है। कैसे मिलेगी जानकारी? जिस वीडियो से आप मुझे देख पा रहे हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, आज की क्लास हम लोग पढ़ने वाले हैं, उससे पहले आपको नोट्स की जानकारी जरूर ले लेना। चले क्लास पर चलेंगे। इसमें लिखा हुआ है कक्षा दसवीं संस्कृत shemushi द्वितीय भागा vichitra sakshi complete chapter revision. ठीक, चलिए आज vichitra sakshi जो हम लोग पाठ पढ़ चुके हैं उसी के बारे में मैं चर्चा करूंगा कि यहां पर भी वही बंकिम चंद्र चटर्जी न्यायाधीश के रूप में है। एक व्यक्ति है जो दुर्बल है, निर्धन है, परिवार से ग्रसित है, अपने बच्चे को एक विद्यालय में दाखिला दिलाता है और विद्यालय में दाखिला दिला देने के बाद किसी कारणवश दो चार दस दिन पंद्रह ऐसा कोई इसमें नहीं आया है, लेकिन वह रुग्ण हो जाता है। कुछ समय के बाद रुग्ण मतलब बीमार होता है और उसकी खबर सुनकर के वह व्यक्ति चल पड़ता है। अपने परिश्रम के बल पर कुछ धन अर्जित करता है और वो पैदल ही वहां से चलता है ताकि धन हमारा खर्च ना हो, और बस यान, वायुयान, किसी भी यान से चल नहीं आता है, पैदल ही चल देता है। किसी कारणवश कहीं पर रुक जाता है और उसके ऊपर चोरी का अभियोग लग जाता है। चोरी का अभियोग मतलब चोरी का आरोप। आरोप लग जाने के बाद उसको उसमें कारागार में डाल दिया जाता है और फिर उसका न्यायाधीश बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वहां पर उसका क्या दिया जाता है, न्याय दिया जाता है। उसी पार्ट पर हम लोग यहां पर किसी साक्ष्य के ना होते हुए इसका न्याय देना कितना सरल होगा, कितना कठिन होगा, वो पाठ हमें सिखाता है। आप लोगों ने भाग एक दो तीन चार में आपने देखा भी होगा कि किस प्रकार से यहां पर बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसका न्याय किया। तो आज उसी का हम कंप्लीट चैप्टर रिवीजन करेंगे, उससे बनने वाले प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, ध्यान से अपनी बुक अपने पास रखिएगा जरूर और पुस्तक पर नजर रखना है, ठीक है ना विद्यार्थियों, क्योंकि परीक्षा का समय है, बिल्कुल भी बिना समय गंवाए हम लोग पाठ पर चलेंगे। सबसे पहले पाठ का परिचय हम देखेंगे। पाठ के परिचय में लिखा हुआ है कि प्रस्तुत पाठ श्री ओम प्रकाश ठाकुर के द्वारा रचित कथा का संपादित अंश है। मतलब एक हमारा जो रचित कथा है जो ओम प्रकाश ठाकुर के द्वारा रची गई है, उसी के द्वारा संपादित ये एक छोटा सा अंश है। यह कथा प्रसिद्ध साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश रूप में दिए गए फैसले पर आधारित है।
सत्यमेव जयते मतलब सत्य की हमेशा जीव जीत होती है, सत्य की ही जीत होती है, परंतु सत्य की विजय के लिए भी प्रमाण की आवश्यकता होती है। सत्य के लिए भी आजकल प्रमाण की आवश्यकता होती है और सत्य की जीत निष्पक्ष और उचित न्याय प्रमाण के बिना नहीं हो सकती। अतएव vichitra sakshi नामक प्रस्तुत पाठ में चोरी के अभियोग में साक्ष्य के अभाव में न्यायाधीश निर्णय नहीं कर सकता, परंतु न्यायाधीश बंकिम चंद्र चटर्जी महोदय के द्वारा प्रमाण के अभाव में अपनी बुद्धि की चतुरता से साक्ष्य उपस्थित करने में सफल हो जाते हैं। मतलब वह एक प्रमाण ढूंढ लेते हैं, एक, एक गवाह ढूंढ लेते हैं और एक जिसे हम एविडेंस कहते हैं वह वहां पर क्या है, प्रूफ करके स्पष्ट कर देते हैं कि यहाँ कौन चोरी किया है और कौन चोरी नहीं किया है। ठीक है ना। यहाँ पर देखिए पाठ के परिचय के बाद हम उसी पाठ के बारे में देखेंगे। थोड़ा सा लिखा हुआ है, कोई निर्धन जन बहुत परिश्रम से धन अर्जित करके अपने पुत्र को किसी महाविद्यालय में प्रवेश दिलवाता है। छात्रावास में रहने वाले अपने पुत्र की बीमारी सुनकर पुत्र को देखने के लिए जाता है। रात्रि में किसी गृहस्थ के घर में आश्रय लेता है। उसी रात कोई चोरी से भी उसकी घर में प्रवेश कर रखी हुई एक पेटी लेकर भागता है। चोर के पदध्वनि से जागे हुए अतिथि ने चोर चोर चिल्लाया। ऊंचे स्वर से जागे हुए ग्रामवासी भी आ गए और उस अतिथि को ही चोर मान करके पीटने लगे। यद्यपि असली चोर सिपाही मतलब चौकीदार ही था, परंतु उस समय उस सिपाही ने अतिथि को ही जेल में डाल दिया। ठीक, ये पूरी कहानी का हमारा छोटा सा सार है जिस लोगों हमने परिचय के रूप में पढ़ा है। अब देखेंगे यहाँ पर पाठ के परिचय में और आगे क्या दिया हुआ है। जेल में डाल दिया। फिर इसके बाद न्यायालय ने, न्यायालय में न्यायाधीश बंकिम चंद्र चटर्जी ने पूरा विवरण सुना और सत्य को जानते हुए भी साक्ष्य के अभाव में वह निर्णय न ले सके। अतः उन्होंने अपनी बुद्धि और चातुर्य बल से एक जीवित साक्ष्य उपस्थित किया। सौ रूप में छिपे साक्ष्य ने सब कुछ सत्य उद्घाटित कर दिया और दोषी सिपाही को कारावास हुआ और अतिथि ससम्मान मुक्त हुआ। अतः कहा जाता है कि बुद्धि बल, बुद्धि बल से असंभव कार्य भी संभव किए जा सकते हैं या हो जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पर आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी और छोटी सी कहानी है अगर समझ पाए तो। एक भी इसमें एक चीज भी ऐसी नहीं है जो हम लोग ना समझ पाए, ठीक है ना। यहां पर क्या लिखा है देखिए, अब ये पाठ का सार है जो संस्कृत में रहेगा, फिर इसके बाद हम इसको हिंदी में देखेंगे। ठीक, यहां पर दिया हुआ है अयम पाठः ओम प्रकाश ठक्करः ठक्करः विरचितायाः कथायाः संपादितः अंशः अस्ति। इयं कथा वंग साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा न्यायाधीश रूपेण प्रदत्त निर्णयोपरि आधारिता अस्ति।
न्यायकर्तारः सत्यासत्य निर्णयार्थं यदा कदा तादृशीनां युक्तीनां प्रयोगं कुर्वन्ति, याभिः प्रमाणं विनापि न्यायः स्यात्। अस्यां कथायामपि न्यायाधीशेन तथैव मार्गः आचरितः। ठीक, यहाँ पर पहले मैंने इसके सार को थोड़ा सा अध्ययन कर लिया है। अध्ययन करने के बाद अब इस पर अर्थ पर चलेंगे, फिर इसके बाद व्याकरणात्मक टिप्पणी पर चलेंगे। देखिए, अयम पाठा मतलब यह पाठ, ओम प्रकाश ठक्करा मतलब ठाकुर के द्वारा विरचिताया माने रचा गया है और यह एक कथा से संपादित अंश है, है। ये कथा है जो ओम प्रकाश ठाकुर ठाकुर के द्वारा रची गई है, संपादित कथा है, उसका एक अंश मात्र है ये। और इयम कथा, यह कथा बंग साहित्यकार मतलब बंगाल के बंग बंग प्रदेश के बंगाल साहित्यकार के एक बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश के रूप में प्रदत्त निर्णय पर, न्यायाधीश के रूप से रूप के द्वारा प्रदत्त निर्णय मतलब दिए गए निर्णय के ऊपर आधारित है। न्यायकर्ता, न्यायकर्ता कौन? बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा सत्य और असत्य का निर्णय लेने में यदा कदा तादृशी नाम युक्ति नाम प्रयोगम। न्यायाधीश, न्याय, न्यायकर्ता मतलब जो न्यायाधीश होते हैं, जो न्याय करने वाले होते हैं, वो कभी-कभी सत्य और असत्य के निर्णय के लिए जब कब तादृशी नाम माने इस प्रकार की युक्ति माने युक्तियों का प्रयोग करते हैं। या भी माने उनके द्वारा प्रमाणम बिनापि न्याय स्यात्, उनके द्वारा उनके द्वारा प्रमाण के ना होते हुए भी न्याय दिया गया। अस्याम कथायाम, इस कथा में भी न्यायाधीश के द्वारा तथैव मार्गम आचरिता, उसी प्रकार से आचरण किया गया है और उसी को अपनाया गया है कि सत्य और असत्य का न्याय, किसी असत्य के मतलब जो जो दोषी नहीं है उसको नहीं मिलना चाहिए दंड, इसलिए उन्होंने इस उक्ति को अपनाया है। देखें यहां पर अयम पाठा प्रथमा का एक वचन ओम प्रकाश ठक्करा विरचिताया, षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है विरचिताया। कथाया, कथा के रूप चलेंगे तो कैसे रमा के समान, लता के समान, ठीक है ना, ऐसे चलेंगे हमारे। तो लता लताम लतया लतायै लतायाह लतायाह लतायाम हे लता, लतायाह लतायाह, षष्ठी और पंचमी में एक समान बनेगा। वैसे ही कथा के रूप चलेंगे, कथा कथाम कथया कथायै कथायाह कथायाह कथायाम हे कथे। तो कथायाह कथायाह षष्ठी और पंचमी में एक समान बनेगा, तो ये भी षष्ठी विभक्ति का माना जाएगा। संपादिता में प्रथमा का एक वचन, अंशः में प्रथमा का एक वचन, अस्ति स्तः शांति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है। इयम पाठा, इयम एक प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप लगा हुआ है, इयम का यहाँ इदम के रूप चलेंगे। और कथा, यह कथा वंग साहित्यकार, बंगाल के साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश रूपेण मतलब न्यायाधीश के रूप के द्वारा, न्यायाधीश के रूप से, तो तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, जैसे रामेण वैसे ही न्यायाधीश रूपेण। प्रदत्त निर्णयोपरि, निर्णय प्लस उपरि, निर्णय प्लस उपरि बराबर निर्णयोपरि, तो यहां पर आपका बन जाएगा क्या, गुण संधि, निर्णय प्लस उपरि बराबर निर्णय उपरि।
तो गुण संधि आधारिता अस्ति, अस्ति मतलब है प्रथमा का एक वचन, न्याय करता रहा प्रथमा का बहुवचनांत रूप है, ठीक। कर्ता कर्तारम कर्ता, देखिए कर्ता कर्तरी के रूप चलेंगे तो जैसे पिता के रूप चलते हैं वैसे ही चलेगा पितरः, पिता पितरौ पितरः, तो यहाँ पर बनेगा कर्ता कर्तौ कर्तरा कर्तारा, ठीक। तो ये प्रथमा का बहुवचनांत रूप है। कर्तरी के रूप ऐसे चलेंगे जैसे पितरी के रूप चलते हैं, पितरी के वैसे ही चलेंगे कर्तरी के, कर्ता के, ठीक। तो जैसे एक वचन में बनता है पिता वैसे ही बनेगा कर्ता, यहां बनेगा पितरौ, यहां बनेगा आपका कर्तौ, कर्तौ, यहां बनेगा पितरा, यहां बनेगा कर्तारा, कर्तारा, ऐसे बनेगा। तो बहुवचनांत रूप लगा हुआ है कर्तारा। सत्य असत्य, तो दीर्घ संधि सत्य प्लस असत्य, यहां पर दीर्घ संधि हो जाएगी, सत्य प्लस असत्य बराबर सत्यासत्य। निर्णयार्थम, निर्णय प्लस अर्थम बराबर निर्णयार्थम, यहां भी दीर्घ संधि, यहां भी दीर्घ संधि आपकी हो जाएगी। आकाशवर्णी दीर्घ से दीर्घ संधि। यदा कदा दोनों अव्यय दिए हुए हैं, क्या दिए हैं? दोनों अव्यय दिए हैं। यदा कदा तादृशी नाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत रूप दिया हुआ है, तादृशी नाम। युक्ति नाम, यहां पर भी षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप दिया हुआ है, युक्ति नाम। प्रयोगम द्वितीय विभक्ति युक्तियों को कुर्वन्ति माने करते हैं, युक्ति नाम, जननी नाम, तो ये द्वितीय, सॉरी ये द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, ठीक है ना। कुर्वन्ति, करोति कुर्तः कुर्वन्ति, तो बहुवचनांत पद लगा है, या भी में तृतीय विभक्ति का रूप लगा हुआ है। और प्रमाणम माने प्रमाण को, तो द्वितीय विभक्ति बिना धन अपि बराबर बिना अपि, ठीक। न्याय माने प्रथमा का एक वचन, स्यात में पंचमी विभक्ति, अस्याम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। कथयाम अपि, कथायाम अपि, और इस कथा में, इस कथा में भी, तो कथायाम में सप्तमी विभक्ति अपि माने भी, और न्यायाधीशेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन, तथैव में वृद्धि संधि, तथा प्लस एव, तथा प्लस एव, तो बड़ा आ हो जाएगा और एव हो जाएगा, तो एव का यहाँ ए आ जाएगा, आ के पास ए आने पर आई बनता है, तो दो मात्राएं लग जाएंगी, बनेगा हमारा तथैव, क्या बनेगा? तथैव, तो यहाँ वृद्धि संधि हो जाएगी, ध्यान रखिए। फिर मार्गा में प्रथमा का एक वचन रूप दिया हुआ है, आचरिता माने आचरित, आचरण किया गया है, उसी प्रकार से इसको अपनाया गया है, ठीक। यहां पर देखेंगे अनुवाद देख लीजिए, इसका भावार्थ क्या रहेगा हमारा। प्रस्तुत पाठ श्री ओम प्रकाश ठाकुर के द्वारा रचित कथा का संपादित अंश है। यह कथा बांग्ला के बांग्ला के प्रसिद्ध साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश रूप में दिए गए फैसले पर आधारित है। सत्यासत्य के निर्णय हेतु न्यायाधीश कभी-कभी ऐसी युक्तियों का प्रयोग करते हैं जिससे साक्ष्य के अभाव में भी न्याय को न्याय हो सके। इस कथा में भी विद्वान न्यायाधीश ने ऐसी ही युक्ति का प्रयोग कर न्याय करने में सफलता पाई है। ठीक है ना। तो यहाँ पर भी उन्होंने क्या है, सफलता को प्राप्त करने के लिए, न्याय सुनाने के लिए उन्होंने क्या किया है, वास्तविकता में एक युक्ति का प्रयोग किया है, जीवित प्रमाण को इन्होंने साक्ष्य बनाया। देखिए पहले पैराग्राफ से अब यहां से कहानी हमारी प्रारंभ होगी, तो ध्यान से देखिएगा क्या लिखा है। कश्चन निर्धनो निर्धनो जना भूरि परिश्रम किंचित वित्तम उपार्जितवान तेन वित्तेन स्वपुत्रम एकस्मिन् महाविद्यालये प्रवेशं दापयितुं सफलो जातः। तत्तनया तत्रैव छात्रावासे निवसन् अध्ययने संलग्नः शंभूत। एकदा सः पिता तनुजस्य रुग्णताम् आकर्ण्य व्याकुलो जाता, पुत्रं द्रष्टुं च प्रस्थिता। परमर्थ कार्येण पीड़िता स वशयानं विहाय पदातिरेव प्रचलत। ठीक, इसको पैराग्राफ को पढ़ लिया। पैराग्राफ को पढ़ने के बाद फिर से वही प्रक्रिया के आधार पर हम चलेंगे। देखिए कश्चन माने कोई, निर्धना माने निर्धन, जना माने व्यक्ति, भूरी परिश्रम, भूरी माने अत्यधिक, परिश्रम माने परिश्रम करने के बाद, किंचित माने कुछ, वित्तम माने धन, उपार्जित मान माने उपार्जित करता है या एक, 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 एकत्रित करता है, तेन माने उसके द्वारा, वित्तेन माने वित्त उस धन के द्वारा, स्वपुत्र माने अपने पुत्र को, एकस्मिन माने एक, महाविद्यालय माने एक महाविद्यालय, उच्च विद्यालय, महाविद्यालय में प्रवेशम माने प्रवेश, दापितुम माने दिलाता है, मतलब एडमिशन कराता है, सफला जाता है और उसमें वह सफल भी हो जाता है। तत्तनया और अपने पुत्र को तत्रैव माने वहीं पर ही, छात्रावासे माने छात्रावास में, निवसन माने रहने के लिए, अध्ययन माने अध्ययन करने में, संलग्न माने संलग्न होकर के पढ़ने में संलग्न हो जाता है और वहीं रहने लगता है। एकदा एकदा माने एक दिन वह पिता वह पिता तनुजस्य माने अपने पुत्र की रुग्णता आकर्ण माने रोग, उसकी रोग, उसकी बीमारी को सुन करके व्याकुल हो जाता न माने व्याकुल हो जाता है। पुत्रम दृष्टुम पुत्र को देखने के लिए चा माने और प्रस्थिता माने वहां से चल देता है। परमर्थ कार्य ने लेकिन पैसे की कमी होने के कारण पीड़िता माने पीड़ित, सा माने वह वसयानम माने बस जो गाड़ियां चलती है ना, बस यानम माने बस को, विहाय माने छोड़ करके, पदाति रेव माने पैदल ही, प्राचलत माने चल देता है, वहां से प्रस्थान कर देता है। वह वहां से पैदल ही चल देता है कि कहीं पैसा ज्यादा खर्च ना हो जाए तो कुछ बच्चे को दे करके आएंगे और उसकी इलाज करवा देंगे, ऐसा मन में विचार करते हुए यही सोचा होगा। वैसे यहाँ लिखा तो कुछ नहीं है लेकिन ऐसा ही सोचा होगा उसने। ठीक, तब तो उसने पैदल ही चल दिया इतने दूर तक। फिर ठीक है, कश्चन कहा धन चन, तो यहाँ पर आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी, कहा धन चन बराबर कश्चन, तो यहाँ हो जाएगी विसर्ग संधि। निर्धन तो यहाँ आपकी विसर्ग संधि ही होगी और पीछे जा होने की वजह से यहाँ ओ हो गया है, तो निर्धनो हो गया है। ठीक, तो ध्यान रखना यहाँ निर्धनो क्यों हुआ है, पीछे जा होने की वजह से। निर्धना, निर्धना में प्रथमा का एक वचन है, जना में भी प्रथमा का एक वचन है। भूरी माने बहुत अधिक, परिश्रम माने परिश्रम, परि उपसर्ग पूर्वक श्रम धातु ल्यप प्रत्यय के योग से परिश्रम में बनता है। परि उपसर्ग पूर्वक श्रम धातु, श्रम धातु से ल्यप प्रत्यय लगने पर बनता है परिश्रम्य। ठीक है ना, तो ये परिश्रम लकार की और पकार की संज्ञा हो जाती है और परिश्रम में बन जाता है। किंचित किम धन चित, तो यहाँ व्यंजन संधि हो जाएगी, किम धन चित बराबर किंचित। ठीक है ना, तो यहाँ व्यंजन संधि हो जाएगी, मकार का ई आकार में परिवर्तन, पीछे चा दिया हुआ है तो यहाँ पर माँ का चा में परिवर्तन हो जाएगा और बन जाएगा किंचित। ठीक है ना, तो यहाँ बन जाएगा आपका किंचित बन जाएगा, तो ये आपका बन जाएगा किंचित। फिर इसके बाद दिया हुआ है वित्तम, वित्तम माने धन को, उपार्जित वान, उपार्जित वान में कितवतु प्रत्यय लगा हुआ है, यहाँ तबतु कितवतु प्रत्यय, तो वत को वान आदेश हो जाता है और बन जाता है उप, उप उपसर्ग पूर्वक अर्जित वान, तो धन को क्या करता है, कमाता है। तेन सहतम तेन, तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, उसके द्वारा वित्तेन माने धन से, उस धन से, उस धन से क्या करता है, यहाँ पर भी तृतीय वित्तेन जो लगा हुआ है, तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है यहाँ पर। ठीक है ना, तो यहाँ पर भी तृतीय विभक्ति का एक वचन है, स्वपुत्र माने अपने पुत्र को, तो द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। एकस्मिन में, एकस्मिन में आपकी षष्ठी विभक्ति लगी हुई है और वो सप्तमी विभक्ति, विद्यालय में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप है, जैसे रामे वैसे ही बनेगा आपका विद्यालय। ठीक है, तो यहाँ पर भी सप्तमी का एक वचन, प्रवेशम माने प्रवेश को। ठीक, तो द्वितीय विभक्ति दापयितुम माने दिलाता है, तो दिलाने के लिए, तो ये तुमुन प्रत्यय लगा है इसलिए के लिए का अर्थ निकलेगा। सफला प्रथमा का एक वचन, पीछे जा होने की वजह से यहाँ विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है, तो प्रथमा का एक वचन यहाँ है और प्रथमा का एक वचन यहाँ है। तत्तनया, तत्तनया, तत् प्लस तनया, तत्तनया, तनया कौन है, अपने पुत्र को, तनया प्रथमा का एक वचन है। और तत्रैव में वृद्धि संधि, तत्र प्लस एव बराबर तत्रैव, तो यहाँ आ हो जाएगा और यहाँ ए हो जाएगा, दोनों मिलेंगे तो आई बन जाएगा। क्या बनेगा, आई बन जाएगा और पद बन जाएगा आपका तत्रैव। क्या बनेगा, तत्रैव बन जाएगा। तो वृद्धि संधि। छात्रावासे, छात्र प्लस आवास, आवासे, तो छात्रावासे, छात्र प्लस आवासे, छात्र प्लस आवासे तो छात्रावासे, आ प्लस बड़ा आ, दोनों मिलेंगे तो बड़ा आ बन जाएगा, आ बन जाएगा। तो यहां पर आप क्या बनाएंगे, छात्रा वासे, छात्रावासे, पहली बात तो ये हो गया। फिर इसमें जब पूरे पद को देखेंगे तो यहाँ पर एक ही मात्रा लगी हुई है, तो यहाँ पर आपको सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है, दिया है ना, जैसे रामे वैसे छात्रावासे। निवसन, यहाँ पर जैसे पठन बनता है वैसे निवसन बनेगा। नि उपसर्ग पूर्वक वस धातु से निवास करने के अर्थ में सत्री प्रत्यय के योग में यहाँ पर निवसन बन जाएगा। अध्ययने में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया है, अध्ययने में सप्तमी विभक्ति का एक वचन दिया है, संलग्ना में प्रथमा का एक वचन है, ठीक। और यहाँ पर देखिए संभूता, शम प्लस भूता माने वहां पर संभूत हो जाता रहने लगता है। एकदा आपका अव्यय, एकदा माने एक दिन, शाह माने वह, ठीक। पिता, वह पिता, तनुजस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन है, तनुजस्य अपने पुत्र को, रुग्णताम अपने पुत्र की बीमारी को सुन करके, रुग्णताम तो द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, और आकर्ण तो यहाँ पर सुन करके, आकर्ण मतलब सुन करके, व्याकुलः तो यहाँ पर भी विसर्ग संधि है, पीछे जा होने की वजह से यहाँ ओ हो गया है, जैसे यहाँ पर हुआ है वैसे ही यहाँ हो गया है, ठीक। यहाँ पर हुआ है वैसे ही यहाँ पर हुआ है, ठीक, पीछे जा दिया हुआ है। और ये मत सोचिए कि पीछे केवल जा होता है तभी विसर्ग के स्थान पर ओ होता है, तो नहीं, व्यंजन होने पर विसर्ग का ओ हो जाता है। व्याकुला जाता है स्वपुत्र वो पुत्रम दृष्टुम माने पुत्र को देखने के लिए, तो द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, पुत्रम दृष्टुम माने देखने के लिए, दृश्य धातु दी हुई है यहाँ, दृश्य धातु है और तुमुन प्रत्यय है, क्या है, तुमुन प्रत्यय, ठीक, दृष्टुम तो यहाँ बन जाएगा दृष्टुम। और इष्टुत्व संधि का एक क्या होगा, भाव होगा, चा माने और प्रास्थिता, प्रा उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से यहाँ पर कित प्रत्यय के योग में प्रस्थिता बनेगा, क्या बनेगा, प्रस्थिता बन जाएगा, प्रस्थिता। परमार्थ कार्यन तृतीय विभक्ति लगी हुई है, परमार्थ कार्यन में तृतीय विभक्ति का एक वचन, पीड़िता में प्रथमा का एक वचन, सह माने वह, वसयानम, बसयानम माने बस को भी, क्या है, बस, बस को विहाय माने छोड़ करके द्वितीय विभक्ति, और विहाय में आपकी बी उपसर्ग पूर्वक हिरी धातु है, यहाँ पर छोड़ने के अर्थ में ल्यप प्रत्यय के योग से, ठीक, तो यहाँ विहाय बन जाएगा। और पदातिरेव, पदाति प्लस एव बराबर पदातिरेव, तो यहाँ आपका प्रथमा का एक वचन पदाति ही प्लस एव बराबर पदातिरेव, तो विसर्ग के स्थान पर रा हो जाएगा, एक ही मात्रा लग जाएगी पदातिरेव। प्रा आचलत, तो प्रा उपसर्ग पूर्वक आचलत बन जाएगा, आचलत, अचलत, प्रा उपसर्ग पूर्वक यहाँ आचलत बनेगा। और आचलत लंग लकार का रूप है प्रथम पुरुष का, आचलत आचलताम आचलन।
समझ में आ गया? यहां दीर्घ संधि हो जाएगी, प्रा उपसर्ग और प्रा में से आपने यहां पर आ ले लिया है और यहां पर आपका आ आ जाएगा, दोनों को आपने मिलाया और यहां आपका आ बन जाएगा, बन जाएगा। तो आ को मिलाओगे आप इसमें तो बन जाएगा प्रा चलत बनेगा, तो ये आपका लंग लकार का रूप कहलाएगा, ठीक है ना। चलिए बात करूं मैं आगे, आगे देखिएगा इसमें क्या दिया हुआ है, शब्दार्थों पर चर्चा करें पहले, फिर इसके बाद भावार्थ पर। कश्चन माने कोई, भूरी माने अत्यधिक या बहुत अधिक, परिश्रम में माने मेहनत करके, बहुत अधिक मेहनत करके, वित्तम उपार्जित वान माने धन को कमाया, धन को कमाया। फिर इसके बाद यह दाप हेतु माने दिलवाने के लिए, मतलब एडमिशन दिलवाने के लिए, दाखला दिलवाने के लिए, तत्तनय माने वह पुत्र, निवसन माने रहते हुए, निवसन का मतलब रहते हुए, तनुजस्य माने पुत्र की, रुग्णताम आकर्ण माने बीमारी को सुनकर, परमर्थ कार्य माने परंतु धन की कमी के कारण, परंतु धन की कमी के कारण विहाय माने छोड़ करके, पदातिरेव माने पैदल ही, और तत्रैव माने वहां ही, प्रस्थिता माने गया, माने प्रदान मतलब वहां से चलने लगा, पैदल ही चल देता है वहां से। और भाई पैसे की कमी है, धन की कमी थी, उसने सोचा कि अपने पुत्र के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। किसी गरीब आदमी ने अत्यधिक मेहनत कर कुछ धन कमाया, उस धन से अपने पुत्र को एक महाविद्यालय में प्रवेश दिलवाने में सफल हुआ। वह पुत्र वही छात्रावास में रहते हुए अध्ययन में अध्ययन में संलग्न हो जाए हो गया। एक बार वह पिता पुत्र की बीमारी सुनकर के व्याकुल हो गया और पुत्र को देखने चल पड़ा, परंतु धन के अभाव के कारण दुखी वह बस को छोड़कर पैदल ही चल गया, पैदल ही वहां से चल दिया। ठीक, यहां तक की कहानी आपको ध्यान रखना, कहानी को सुनना है बिल्कुल, क्योंकि प्रश्न बिल्कुल कहानी से सेम बनते हैं सीधे सीधे। और दूसरे नंबर का पैराग्राफ आप देखिएगा, लिखा है पदातिक्रमेण संचलनम संचलन सायं समये अप्यसौ गंतव्यात् दूरे आसीत्, निशांधकारे प्राश्रिते विजने प्रदेशे पदयात्रा न सुभावः, एवं विचार्य सः पार्श्वस्थिते ग्रामे रात्रि निवासं कर्तुं कश्चित् ग्रामस्थ उपागतः, करुणापरो ग्रही तस्मै आश्रयं प्रायच्छत्। ध्यान से देखिएगा क्या बात चल रही है। और उसने कहा पदातिक्रमेण माने पैदल क्रम से, पैदल चलते हुए, पैदल चलने के क्रम से, संचलनम माने चलने से, सायं माने साय, पैदल चलते चलते जब उसको चलते चलते सायं समय, शाम का समय अपयसौ माने निकट आ गया और अंधेरा सा छा गया, तो गंतव्यात माने चल चलते चलते दूरे आसीत, बोले पैदल चलने से बहुत दूर है तो बहुत दूर तक आ गया था। तो निशांधकारे रात के अंधकार में प्राश्रिते माने फैले हुए, प्राश्रिते विजने प्रदेश, और एकांत प्रदेश में, विजने मतलब एकांत या नए प्रदेश में, एकांत प्रदेश माने प्रदेश में, शहर में पद यात्रा, पैदल चलना, ठीक है ना, ना माने नहीं, स्वभावान स्वभाव माने उचित नहीं है। एवं विचार, इस प्रकार से वह विचार कर रहा है, मन में सोच रहा है। सह माने वह विचार करते हुए, सा माने वह पार्श्व स्थिति माने पास में ही स्थित, ग्रामे माने एक गांव में, रात्रि निवासम माने रात्रि निवास को, कर्तुम माने करने के लिए, कश्चित माने कोई, किसी, गृहस्थम माने किसी घर के, उप गृहस्थम उपागता माने समीप में गया। करुणा परा, करुणा मतलब दयावान, करुणा से परे, ठीक है ना, करुणा परायण, एक ऐसा ग्रही माने मालिक, तस्मय जो घर का मालिक था वह मालिक, तस्मय माने उसको, आश्रय माने आश्रय, प्रायच्छत माने दे देता है, उसको क्या दे देता है, आश्रय दे देता है, और उससे कहने लगता है कि चलो ठीक है मैं तुमको आश्रय देता हूँ, ठीक। तो यहाँ पर आपने इसका अर्थ देखा, अर्थ अर्थ देख लिया। अर्थ के बाद अब देखते हैं इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी। पदातिक्रमेण में तृतीया विभक्ति का एक वचन रूप लगा, क्या लगा हुआ है, पदातिक्रमेण माने पैदल चलने वाला, प्रायच्छत आश्रय देता है। तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे क्या लिखा हुआ है, पदातिक्रमण में तृतीय विभक्ति का एक वचन। और संचलनम, संचलनम यहां कहां करोगे, सम उपसर्ग पूर्वक चलन धातु से संचलनम बनता है। तो यहां आपका लगा हुआ है कहां का, ए, लंग लकार का रूप लगा है कहां, और मध्यम पुरुष प्रथमा विभक्ति का मध्यम पुरुष का रूप लगा हुआ है, वो प्रथम पुरुष का। सायं माने शाम के, समय माने समय, अपयसौ भी शाम के समय भी, गंतव्यात माने गांव से चलते हुए। तो यहाँ सप्तमी का एक वचन है और पूर्व रूप संधि है, समय प्लस अप्यसौ, अप्यसौ ऐसा लिखें, ठीक। तो यहाँ पूर्व रूप संधि हो जाएगी, पहले पद में ए होने की वजह से आ का अवग्रह हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ बनेगा आपका समय, समयेप्यसौ, ऐसे बन जाएगा, आ का अवग्रह हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पूर्व रूप संधि हो जाएगी। गंतव्यात में पंचमी विभक्ति, यहाँ पर भी आपकी व्यंजन संधि ता हो जाएगा और पीछे दा होने की वजह से यह व्यंजन संधि लग जाएगी, तीसरे वर्ण में परिवर्तन कर लेगा यहाँ, ठीक। तो यहाँ पंचमी विभक्ति दूरे में सप्तमी विभक्ति, जैसे रामे वैसे दूरे, जैसे फले वैसे ही दूरे, ठीक। और यहाँ पर आसीत आपका लंग लकार है, मतलब था। निशांधकारे, निशा माने रात्रि के अंधकार में, निशा निशांधकारे, निशांधकारे मतलब रात्रि के अंधकार में, तो निशा प्लस अंधकारे, अंधकारे। तो यहां आप देख पा रहे होंगे दीर्घ संधि है, बड़ा आ और यहां पर छोटा आ, दोनों मिलेंगे तो क्या बन जाएगा आपका बड़ा आ, और दोनों मिल जाएंगे बड़ा आ की मात्रा, तो इसमें बन जाएगा निशांध, निशांध कार्य, तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी। और पद में देखा जाए तो यहाँ पर क्या लगा हुआ है, सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। सप्तमी विभक्ति में कैसे बनेगा, जैसे बनेगा रामे वैसे ही बनेगा निशांध कार्य, तो रे आ गया है। तो ध्यान दीजिए, फिर इसके बाद दिया हुआ है हमारा प्राश्रिते, क्या दिया हुआ है यहाँ, प्राश्रिते दिया है ना, तो यहाँ आपका प्राश्रिते दिया है, तो यहाँ पर भी सप्तमी का एक वचन। विजने, विजने में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है। कैसे, जैसे हमारा रामे बनेगा वैसे ही विजने प्रदेश माने एकांत में, प्रदेश में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है, ठीक है ना। सप्तमी विभक्ति का एक वचन आपका प्रदेश में भी दिया हुआ है। पद, अब यहाँ पर भी आप लोगों को ध्यान रखना है, जैसे हमारे रूप अकारांत के चलते हैं वैसे ही प्रदेश के प्रदेश के चलेंगे, ठीक वैसे ही चलेंगे प्रदेश के। पदयात्रा माने पैदल ही, ना माने नहीं, स्वभाव माने उचित है। एवं विचार, विचार में भी यहाँ पर देखिए कि यहाँ आपका ल्यप प्रत्यय हो जाएगा, सह माने वह। पार्श्व स्थिति, पार्श्व स्थिति में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन हो जाएगा, पार्श्व स्थिति में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन ही होगा, ठीक। ग्रामे में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन होगा, ध्यान रख लेना, ग्रामे में भी आपका सप्तमी विभक्ति का एक वचन होगा। रात्रि निवासम में द्वितीय द्वितीय विभक्ति, रात्रि रात के निवास को कर्तुम माने करने के लिए, क्री धातु, क्री धातु तुमन प्रत्यय, तुमन प्रत्यय, तो यहां पर भी आपका कर्तुम बनेगा, कर्तुम, ठीक। कह चित, कह प्लस कम धन चित बराबर कंचित, ठीक है ना, कश्चित, कश्चित तो गृहस्थम उपागता, घर को, घर के समीप पहुंचा, उपागता, ठीक, उप प्लस आगता बराबर उपागता, समीप आ गया, आगता, आगता, यहां पर आ और यहां पर बड़ा आ दोनों मिलेंगे तो बड़ा आ बन जाएगा, बनेगा तो आ यहां पर आ जाएगा उपागता, बनेगा उपागता। कर, करुणा परो, करुणा पराह हो जाएगा, यहां विसर्ग संधि पीछे गा होने की वजह से यहां ओ हो गया है। ग्रही माने तो मालिक होता है, घर का मालिक। और तस्मय आपका देखिए क्या लगा हुआ है, ते जी आ जाएगा हमारा ताह ताम सह तब वो ए, ते तान तई तेभ्य तेभ्य तेषाम तेसु, ये बनेगा हमारा। तो आप सह तौ ते ऐसे बनेगा, तो सह तम तेन तस्मय चतुर्थी विभक्ति बन जाएगी, सह तम तेन तस्मय बन जाएगा चतुर्थी, माने उसके लिए। आश्रयम, उसके लिए क्या दे दिया है, आश्रयम प्रायच्छत, माने आश्रय, आश्रय को दे दिया, प्रायच्छत, प्रायच्छत माने प्रदान कर दिया। आगे देखें, शब्दार्थ को देखिएगा, शब्दार्थ में क्या दिया हुआ है, संचलनम, संचलन माने चलते हुए, और गंतव्यात माने मंजिल से, निशांधकारे माने रात्रि के अंधकार में, प्राश्रिते माने फैले हुए, प्राश्रिते माने विस्तार से फैले हुए, बिजने माने एकांत में, स्वभाव माने कल्याणकारी या उचित नहीं है, विचार माने ऐसा सोच करके, ऐसा सोच करके वह फिर क्या करता है, बोले शाम को यार रुक लिया जाए कहीं, ठीक। और पार्श्व स्थिति माने सामने स्थित, कर्तुम माने करने के लिए, गृहस्थम उपागता माने गृहस्थ के पास गया, करुणा परह माने करुणा से युक्त, प्रायच्छत माने दिया, ठीक। माने जैसे हम लोग भी चलते हैं ना, तो कहीं रास्ते में अगर कहीं थक जाते हैं या लेट हो जाते हैं तो हम लोग होटल वगैरह ले लेते हैं, कोई आश्रम में चले जाते हैं या धर्मशाला में चले जाते हैं और रुक जाते हैं। उसी प्रकार से उसने भी किया। आगे चलेंगे उसी के उन्होंने अनुवाद देखिए क्या दिया हुआ है, क्रम से, क्रम से पैदल चलते हुए शाम के समय भी यह मंजिल से काफी दूर था। रात के अंधकार में फैले एकांत प्रदेश में यात्रा कल्याणकारी नहीं है, ऐसा सोचकर के वह सामने स्थित गांव में रात्रि निवास करने के लिए किसी गृहस्थ के पास गया। करुणा से युक्त गृहस्थ ने उसको आश्रय शरण दिया, मतलब आश्रय दे दी और शरण दे दिया कि चलो तुम यहाँ रात्रि में रुक जाना। तीसरे नंबर का पैराग्राफ हमारा क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। तीसरे नंबर के पैराग्राफ में दिया है विचित्रा देवगति, विचित्रा दैवगति तस्याम एव रात्रौ तस्मिन् गृहे कश्चन चोरः गृह अभ्यंतरं प्रविष्टः तत्र निहिताम एकां मंजूषाम आदाय पलायितः। चोरस्य पादध्वनिनः प्रबुद्धोऽतिथि चोरशंकया तन तमन अन, तमन तम अनवधावत गृहणांच परम तदानीमेव किंचित विचित्र विचित्रम आघटत। चोरः एव उच्चैः क्रोशितुम् आरभत। चोरोयम चोरोयम इति तस्य तारस्वरेण प्रबुद्धा ग्रामवासिना स्वगृहात् निष्क्रम्य तत्रागच्छन् वराकम् अतिथिमेव एव च चोरं मत्वा आभर्तशयन यद्यपि ग्रामस्य आरक्षी एव चोरः आसीत्। तत्क्षणमेव रक्षापुरुषः तम अतिथिं चोरोयम इति प्राख्याप्य कारागृहे प्राक्षिपत। ठीक, इसी प्रकार से आपको भी थोड़ा सा एक बार पहले पढ़ लिया करो पाठ को, और पाठ को पढ़ने के से ये पता चल जाता है कहीं पर कोई ऐसा शब्द तो नहीं जो कठिन है जिसका हम बाद में अर्थ ना निकाल पाए। पहले पढ़ना हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देखें, उन्होंने कहा विचित्रम दैवगत, दैव बोले भाग्य के, भाग्य का क्या खेल है कि जैसे ही वो उसके यहाँ रात्रि में निवास किया, विचित्र दैव भाग्यवती। देखें उन्होंने कहा विचित्र भाग्य है कि तस्याम एव रात्रौ तस्मिन, और उसी दिन ही उसी दिन ही रात्रौ माने रात्र, रात्रि में, तस्मिन माने उसी, गृहे माने गृह में, कश्चन माने कोई, चोरह माने चोर, गृहाभ्यंतर माने घर के अंदर, प्रविष्टा माने प्रवेश हुआ, तत्र माने वहां, निहिताम एका माने रखी हुई एक, मंजूसाम माने पेटी को, आदाय माने लेकर के, पलायता माने चल दिया, चोरस्य माने चोर की, पाद ध्वनि ना माने पैरों की आवाज को, प्रबुद्धा अतिथि माने वो पैरों की ध्वनि से प्रबुद्धा माने जाग गया। कौन बोले अतिथि, जो वहां पर लेटा हुआ था, जो गया था उनके यहां रुका हुआ था, वो जग गया। ठीक, चोर संख्या, चोर की शंका से तन और अद, तम तम अन धावत, और उसके पीछे पीछे वो धावत माने दौड़ने लगा। आगृहणांच परम परम तदानीम यो किंचित विचित्र घटत, और उसने उसको क्या है पकड़ लिया। आगृहणांच माने पकड़ लिया, तो परम परंतु तदानीम उसी समय ही किंचित माने कोई विचित्रम अघटत, कोई विचित्र घटना घटी। कैसे घटी? चोरा एव उच्चै, वही चोर जो जो पेटी लेकर के जा रहा था वही चोर क्या करने लगा, ऊंची उच्चई माने ऊंची, क्रोशितम आरभत माने चिल्लाने लगा, क्रोशितम आरभत चिल्लाना शुरू कर दिया। चोरो यम चोरो यम, अरे चोर चोर चोर, यही चोर है यही चोर है इति। तस्य माने उस तारस्वरेण माने उस लंबे ऊंचे स्वर के द्वारा प्रबुद्धा माने जागे हुए, कौन बोले ग्रामवासी ना, आस पड़ोस के जितने भी ग्रामवासी थे वह सब जाग गए। स्वगृहात माने अपने अपने घर से निष्क्रम माने निकल करके तत्र आगच्छन माने वहां पर आ गए। बराकम बराकम अतिथि में बोले बेचारे उस अतिथि को ही चा माने और चोरम माने चोर, मत्वा माने मान करके आभर्षयन माने भरा भला बुरा कहने लगे। यद्यपि लेकिन लेकिन फिर भी ग्रामस्य आरक्षी, और उन गांवों गांव के द्वारा और उस आरक्षी के द्वारा ही चोर आशीत बोले, लेकिन परंतु गांव के गांव का जो सिक्योरिटी गार्ड था, जो आरक्षी था, जो सुरक्षाकर्मी सुरक्षाकर्मी था, वही चोर था, वह अतिथि नहीं था। तत्क्षण में उसी क्षण ही रक्षा पुरुषा उस सिपाही ने क्या कर दिया, अतिथि माने अतिथि को चोरो या माने चोर चोर बना करके इति प्राख्य बोले चोर यही चोर है, इस प्रकार से प्राख्याप कारागृह पकड़ करके कारागृह माने जेल में प्राक्षिपत माने डाल दिया, कारागार में डाल दिया। समझ में आया कि नहीं आया है ना? चलिए, विचित्रा में प्रथमा का एक वचन, दैव गति में भी प्रथमा का एक वचन रूप दिया हुआ है। तस्याम एव, तस्याम में देखिए तस्याम आपका दिया हुआ है, आपका कहाँ का तस्याम द्वितीय विभक्ति, उसी उसी दिन ही, ठीक है ना, एव माने ही, रात्रौ माने रात्रि में, तो सप्तमी विभक्ति का रात्रि के रूप चलेंगे तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन है रात्रौ, तस्मिन में सप्तमी का एक वचन, गृहे में भी सप्तमी का एक वचन, कश्चन कहा धन चन बराबर कश्चन, तो विसर्ग संधि, चोरा में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है, गृह प्लस आभ्यंतरम गृहाभ्यंतरम, तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी, गृह प्लस आभ्यंतरम, यहां पर आ हो जाएगा और यहां बड़ा आ हो जाएगा, दोनों को मिलाएंगे तो बड़ा आ हो जाएगा, ठीक, और बन जाएगा गृहा, गृहा गृहाभ्यंतरम यंतरम, ठीक, गृहाभ्यंतरम। तो यहां पर भी आपका दीर्घ संधि हो जाएगा। प्रविष्ट प्राधन प्रा उपसर्ग पूर्वक विष धातु से प्रविष्टा बनेगा, कित प्रत्यय के योग से प्रविष्टा। तत्र माने वहां, तो ये अव्यय लगा हुआ है, निहिताम एका, वहां पर निहिताम माने रखी हुई, ठीक, द्वितीय विभक्ति कही हुई, एकाम में भी द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, मंजूसाम में भी द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। मंजूसा को, मंजूसा माने पेटी होती है, बॉक्स होता है। आदाय में आ उपसर्ग पूर्वक दा धातु है, ल्यप प्रत्यय है, तो यहाँ पर भी आदाय। पलायता माने भागना, पलायन करना, वहां से प्रथमा का एक वचन, चौरस में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। पाद ध्वनिना में तृतीय विभक्ति का एक वचन है, ध्वनि के रूप चलेंगे, जैसे हरि ही हरे हरिणा, वैसे ही बनेगा हमारा कैसे, ध्वनि ध्वनिम ध्वनिना, हरि ही हरिम हरिणा, ठीक, तो यहां पर बन जाएगा पादध्वनिना प्रबुद्धोति, तो प्रबुद्धा प्लस अतिथि, तो यहाँ विसर्ग संधि थी, तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया और आ का हो गया है अवग्रह, ठीक है ना, तो प्रबुद्धो अतिथि बन जाएगा। और चोर शंकया तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, चोर शंकया, ठीक। तन तम अनवधावत माने अनु माने पीछे पीछे, अधावत माने दौड़ने लगा, तन अधावत, ठीक, तो यहां पर भी क्या है, अधा दौड़ने लगा। आगृहणांच माने होता है पकड़ लेना, ग्रहण कर लेना, उसको पकड़ लिया। परम माने परंतु, तदानीम माने उसी समय, एव माने ही, किंचित माने कोई, किम धन चित बराबर किंचित, तो व्यंजन संधि। विचित्रम अघटत माने कोई विचित्र घटना एक घटी, आघटत का रूप है, तो लंग लकार का रूप लगा हुआ है आघटत, मां में आ जुड़ गया है, इसीलिए यहाँ विचित्रम अघटत हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर देखें, फिर यहां देखो चोरा एव उच्च ही क्रोस्तुम आरभ, चोर वहां पर क्या करने लगा, चोरा में प्रथमा का एक वचन, एव माने ही उच्च ही में ऊंचे स्वर से, तो तृतीय विभक्ति का बहुवचन, क्रोस्तुम माने चिल्लाना और आरभत माने आरंभ कर दिया, तो ऊंचे स्वर में चिल्लाने लगा। क्या चिल्लाया है देखिएगा आप यहां पर देखें, चोरोयम चोरोयम, ठीक है ना, तो वो कहने लगा यही चोर है, यही चोर है। यहां पर भी देख लेना, यहां विसर्ग संधि होगी, चोरा प्लस अयम, और विसर्ग संधि, विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है और आ का अवग्रह हो गया है, दोनों में हमारा यहां विसर्ग संधि होगी, ध्यान रखिएगा, दोनों में यहां क्या होगी, विसर्ग संधि होगी। इति तस्य षष्ठी विभक्ति, सा तम तेन तस्मै तस्मात् तस्यो तस्मिन, तो तस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप हो जाएगा। तारस्वरेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन है, जैसे रामेण वैसे ही बनेगा हमारा तारस्वरेण, तृतीय विभक्ति का एक वचन। प्रबुद्धा में प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, प्रबुद्धा प्रबुद्धौ प्रबुद्धाः, ठीक, तो यहाँ पर भी प्रथमा का भव ग्रामवासीना, वासी के रूप चलेंगे तो बनेगा ग्रामवासी, ग्रामवासी, ग्रामवासीनः। तो यहाँ पर भी हमारा कैसे बनेगा, ये जैसे हम लोग बनाते हैं इकारांत, जैसे जननी के जन, ठीक है ना, नदी के, वैसे ही बन जाएगा हमारा ग्रामवासी का। ठीक, स्वगृहात में पंचमी भक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। निष्क्रम्य तो निधन क्रम, तो निष्क्रम्य, तो यहाँ पर आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी। तत्र प्लस आगच्छन, तो तत्र आगच्छन में यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी। और आगच्छन जो रूप लगा हुआ है हमारा वो कहाँ का रूप है, लंग लकार का प्रथम पुरुष का और बहुवचनांत रूप लगा है। बराकम माना बेचारे, अतिथि में माना उस अतिथि को ही, चा माना और, चोरम माना चोर, मत्वा माना मान करके, मत्वा कितना प्रत्यय लगा हुआ, मत्वा माना मान करके आभर्त शयन, ठीक है ना, आभर्त शयन माने उसको बुला भरा कहने लगे। यद्यपि यदि धन अपि, तो यहाँ यण संधि लगी हुई है, यदि प्लस अपि बराबर यद्यपि, या द प्लस अपि, यहां पर ई आ जाएगा बाहर और अपि आ जाएगा बाद में। ई के स्थान पर आप क्या करोगे, या द या, ई के स्थान पर या हो जाएगा यण संधि के आधार पर, अपि आपका ज्यों का त्यों रहेगा और यहाँ पर जैसे ही मिलाओगे तो आपका बनेगा या और दा और या मिलकर के ऐसे बन जाएगा द्या, लेकिन आधा रहेगा, दोनों आधे ना, अपि का आ मिलेगा तो पूरा हो जाएगा और बन जाएगा यद्यपि। यण संधि एको यण सूत्र लग जाएगा, यहाँ पर यद्यपि का रूप आपका बन जाएगा। ठीक, फिर यहाँ पर दिया हुआ है आपका क्या, यद्यपि ग्रामस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, आरक्षी एव माने ही चोर, चोर आसीत, आरक्षी एव चोरः आसी, प्रथमा का एक वचन आसीत लंगलकार, तत्क्षणमेव, तत्क्षणमेव रक्षा पुरुषा में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है। तम अतिथिम, उस अतिथि को, सह तम द्वितीय विभक्ति, उस अतिथि को को चोरो यम माने चोर साबित करके, प्रख्याप माने पकड़ करके, तो चोरह प्लस अयम यहाँ पर भी विसर्ग संधि, और प्रख्याप माने पकड़ करके तो ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है, प्राउपसर्ग पूर्वक आख्याप लगा हुआ है। कारागृह में सप्तमी का एक वचन प्राउपसर्ग पूर्वक आक्षिपत माने डाल दिया, उसको कहाँ डाल दिया, कारागार में डाल दिया। ठीक, फिर यहां से देखेंगे दैवम गति, शब्दार्थों को देख रहे हैं। दैव गति माने भाग्य की गति, दैव गति का मतलब भाग्य की गति, और तस्याम एव माने उस ही, तस्याम एव माने उस ही, प्रविष्ट माने प्रवेश किया, निहिताम एकाम माने रखी हुई एक को, मंजूसाम माने पेटी को, पलायता माने भाग गया, पादध्वनिना माने पैरों की आवाज से, पैरों की आवाज से।
प्रबुद्धा माने जागा हुआ, तन तम अन अधावत, तम अनु अधावत, उसके पीछे दौड़ा, ऐसे होगा। ठीक, इसमें थोड़ा सा आप देख लीजिए, ये लिखा हुआ है ना, तम, तम अलग हो जाएगा, अनु अलग हो जाएगा, प्लस अधावत अलग होगा। ऐसे तीन शब्द वहां पर लगे हुए हैं, तम अनु अधावत। ये आपका लंग लकार का रूप लगा हुआ है। ठीक, और प्रथम पुरुष एक वचन का यहाँ यण संधि हो जाएगी, ये आ इसमें जुड़ेगा तो सीधा सीधा बनेगा तम अनु, तम अनु। फिर इसमें से आप उ को बाहर निकाल लोगे तो ना आधा हो जाएगा, उ यहाँ आ जाएगा, और अधावत आपका पद ऐसे हो जाएगा, अधावत। ठीक, उ के स्थान पर आपका क्या हो जाएगा, वह बनेगा, तो तम आधा ना और उ के स्थान पर वह, लेकिन वह भी आधा ही रहेगा, ध्यान रखिएगा, अधावत। ठीक, फिर इसमें जैसे ही आप आ को जोड़ेंगे तो वह पूरा हो जाएगा, तम आधा ना वह, वह आधा है तो अधावत का आ जुड़ जाएगा और धावत यहाँ पर ऐसे लिख जाएगा। तो यहाँ पर तम अनुअधावत, तम अनुअधावत ये पद लिखा हुआ है। इसमें हमारे देखो तम अलग हो जाएगा, ये द्वितीय विभक्ति का है, अनु उपसर्ग है, अधावत हमारा लंग लकार का, तीन पद लगे उसके पीछे, ठीक है ना, अनु माने पीछे और तम माने उसके और अधावत माने दौड़ा, तीनों के अर्थ हैं। आगृहणांच माने और पकड़ लिया गया, और उसको क्या है, पकड़ लिया गया। क्रोशितुम आरभत, चिल्लाना शुरू कर दिया, फिर उसने चिल्लाना शुरू कर दिया। तारस्वरेण माने ऊंचे स्वर से, ऊंचे स्वर से निष्क्रम्य माने निकल करके, बराकम माने बेचारे और अभर्त्सयन माने भला बुरा कहा गया, भला बुरा उसको क्या किया गया, कहा गया। आरक्षी माने सिपाही और प्राख्याप माने स्थापित करके, कारागृह माने जेल में, प्रायछिपत माने डाल दिया, प्रा आप छिपत माने जेल में डाल दिया। अनुवाद देख लीजिए, अनुवाद में क्या कहा गया है। भाग्य की गति विचित्र है, भाग्य की गति कैसी है, बोले विचित्र है। उसी रात में उस घर में किसी एक चोर ने घर के अंदर प्रवेश किया, वहां रखी हुई एक पेटी को लेकर भाग गया। ठीक, और चोर के पैरों की आवाज से जागा हुआ अतिथि चोर की शंका से उसके पीछे भागा और उसको पकड़ लिया, परंतु विचित्र, परंतु विचित्र घटा। क्या घटा? बोले चोर ने ही चोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, चोर ने ही चोर को चिल्लाना शुरू कर दिया, यह चोर, यह चोर। उसी ऊंची आवाज से जागे ग्रामवासी अपने घर से निकल करके वहां आ गए और बेचारे अतिथि को ही भला बुरा कहने लगे। यद्यपि गांव का सिपाही ही चोर था। उसी क्षण सिपाही ने उस अतिथि को यह चोर है इस प्रकार, इस प्रकार से क्या कर दिया, इस प्रकार कर जेल में डाल दिया। इस प्रकार से उसने क्या कर दिया कि यह जेल में डाल दिया कि यही चोर है, यही चोर है, ऐसा वो कहने लगा। ठीक है ना, चोर को कहते कहते हम लोग देखते चोर को चोर कर समझ करके उन्होंने जेल में डाल दिया। आगे देखें इसमें आगे उन्होंने क्या कहा है, आगे देख लीजिए, अनुवाद देखेंगे इसका। अनुवाद के बाद अब हमारा चौथे नंबर का पैराग्राफ, चौथे नंबर का पैराग्राफ क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। अग्रिम दिने, अग्रिमे दिने सह आरक्षी चौर्याभियोगे तम न्यायालयं नीतवान। न्यायाधीशः बंकिम चंद्र चंद्रः उभाभ्याम उभाभ्याम पृथक पृथक विवरणं श्रुत्वा सर्वं वृत्तम् अवगत्य स तं निर्दोषम् अमन्यत। आरक्षिणं च दोषं भाजनं किंतु प्रमाणम् अभावात् स निर्णेतुं न शक्नोत्। ततो असौ तौ अग्रिमे दिने उपस्थातुम् आदिष्टवान्। अन्ये द्वौ तौ न्यायालये स्व स्व पक्षं पुनः स्थापितवन्तौ। तदैव कश्चित् तत्रत्यः कर्मचारी समागत्य न्यवेदयत् यत् इतः क्रोशद्वयम् अन्तराले कश्चित् जनः केनापि हतः, तस्य मृत शरीरं राजमार्गं निकषा वर्तते, आदिश्यतां किं करणीयम् इति। न्यायाधीशः आरक्षिणम् अभियुक्तं च तं शवं न्यायालये आनेतुम् आदिष्टवान्। ठीक है ना। अब यहां पर देखेंगे आप उन्होंने क्या कहा है। पहले तो मैंने इसको पढ़ लिया है, अब पढ़ने के बाद आगे चलेंगे और देखें इसमें उन्होंने क्या कहा है। ठीक, आपने देख लिया। देखें यहां पर क्या कहा, अग्रिमी में सप्तमी विभक्ति का एक वचन है, तो यहीं से देखें अग्रिम दिन, दूसरे दिन, पहले तो उन्होंने जेल में डाल दिया, अब दूसरे दिन जब आरक्षी चोर अभियोगी, चोर की चोरी के आरोप में तम माने उसको न्यायालय माने न्यायालय में नीतवान माने ले गया, तो न्यायाधीश ने बंकिम चंद्र, वहां के जो न्यायाधीश थे वो कौन थे, बंकिम चंद्र चटा, बंकिम चंद्र जी उभाभ्याम माने दोनों को पृथक पृथक माने अलग अलग करके विवरणम माने वहां की बातचीत को उन्होंने विवरण से श्रुतवान माने सुना। सर्वम माने सभी, वृत्तम माने अवगत, वृत्त को अवगत को वहां के विवरण को सुन करके अवगत माने जान करके, सा माने वह, तम माने उसको, निर्दोषम माने निर्दोष, अमन्यत माने मानने लगे। किसको, जो अतिथि था उसको निर्दोष मानते थे। आरक्षिणम चा दोषम भाजनम, और जो आरक्षी आरक्षी था, जो जो सिपाही था वह दोषी, उसको दोषी मान रहे थे, किंतु किंतु प्रमाणम अभावात, मतलब कोई प्रमाण नहीं था, प्रमाण प्रमाण की एविडेंस की कमी थी। सामान्य वह निर्णय तो माने निर्णय देने के देने में क्या थे, देने के लिए ना सकनोत माने सक्षम नहीं थे, नहीं दे सकते थे। ततो असौ, फिर तो दोनों को तौ तब उन्होंने क्या किया, असौ माने तौ अग्रम दिन, बोले दोनों को दूसरे दिन उपस्थातुम माने उपस्थित होने के लिए आदिष्टवान माने आदेश दिया। अन्य दयु और दूसरे दिन तौ माने दोनों न्यायालय माने न्यायालय में स्व स्व माने अपने अपने पक्षम माने पक्ष को पुनः माने दोबारा स्थापित बनतौ माने सुनाते हैं या स्थापित करते हैं। तदैव माने उसी समय कश्चित माने कोई तत्रत्याह माने वहां पर कर्मचारी माने कर्मचारी समागत माने आता है, सामने से आता है और नवेदयत माने निवेदन करता है, यत माने जो, इतः माने यहाँ, बोले निवेदन करता है कि अपने यहाँ से क्रोशद्वयम अंतराले, दो कोस की दूरी पर, दो कोस के बीच, दो कोस के अंतराल में क्या है, कश्चित जना माने कोई एक व्यक्ति की केनापि माने किसी प्रकार से भी हता माने माना गया है, किसी के द्वारा मार दिया गया है। तस्याह माने वह मृत शरीरम, वह मरा हुआ शरीर, राजमार्गम माने जो राजमार्ग था, जो हमारा स्टेट मार्ग था, रोड था, उस रोड के किनारे निक्साम माने समीप में वर्तते माने पड़ा हुआ है। आदेश्यताम तो उन्होंने आदेश दिया, किम करणीयम, बोले आदेश दीजिए, किम करणीयम क्या करना चाहिए। न्यायाधीशा, तब न्यायाधीश ने आरक्षणम माने आरक्षी को और अभियुक्तम माने अभियुक्त को, उस चोरी के आरोप में जो अतिथि था उसको और आरक्षी माने सिपाही को, तम माने उस सबम माने उस मरे हुए शरीर को न्यायालय माने न्यायालय में आने तुम आदिष्टवान माने लाने के लिए क्या दिया, आदेश दिया। अब उन दोनों को क्या है, आदेश दे दिया उन्होंने। चलो भैया आदेश ले लिया, अब आदेश को लेने के बाद अब क्या होता है वो आगे पता चलेगा ना। देखें पहले इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी देख लें तो अग्रिमे में सप्तमी का एक वचन, दिने में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। सा माने वह, आरक्षी माने आरक्षी, चोर अभियोगे माने चोरी के अभियोग में, ठीक। तो चौर्याभियोगे, चौर्या चौर्या प्लस अभियोगे माने चोरी के अभियोग में, तो यहां दीर्घ संधि आ प्लस आ दोनों मिलेंगे बड़ा आ बन जाएगा, शब्द बनेगा चौर्या, चौर्याभियोगे, चौर्याभियोगे, तो बन गया दीर्घ संधि। और पूरे पद में देखें तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। समझ में आया? तम सह तम, क्या लगा है, सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन, ऐसे आपने रूप देखे हैं। तो यहाँ द्वितीय विभक्ति तम, तम द्वितीय विभक्ति, न्यायालयम द्वितीय विभक्ति, नीतवान, नी धातु ले जाने के अर्थ में और तवत प्रत्यय लगा हुआ है तो कितवतु प्रत्यय लगा हुआ है, तो यहाँ कितवतु में तवत शेष बचेगा, वत को वान हो जाएगा तो नीतवान। न्यायाधीशा प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है, पीछे वाह होने की बा बकरी वाला वाह होने की वजह से वहां ओ हो गया है, ठीक। तो न्यायाधीशा में प्रथमा का एक वचन और बंकिम चंद्रा में भी प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। उभाभ्याम, उभाभ्याम में तृतीया विभक्ति उन दोनों के द्वारा, तो तृतीया का द्विवचन रूप लगा हुआ है। उभाभ्याम, उभाभ्याम पृथक पृथक माने अलग अलग, जैसे रामाभ्याम वैसे ही उभाभ्याम, ठीक। विवरणम माने उनके द्वारा उस विवरण को, श्रुतवान माने सुना, तो श्रु धातु से यहाँ पर भी कितवतु प्रत्यय है, वत को वान हो जाएगा, ठीक। सर्वम माने सभी, वृत्तम अवगत माने वृत्त को जान करके, अवगत में यहाँ पर देखिए जानने के अर्थ में है तो अ उपसर्ग पूर्वक गम धातु ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है, अवगत माने जान करके, सह माने वह, तम फिर से आ गया तो द्वितीय विभक्ति तम। निर्दोषम माने द्वितीय विभक्ति वह निर्दोष है, अमन्यत माने मानते हैं, ठीक है ना, उन्होंने तो उसको निर्दोष मान लिया, कौन, अतिथि को, लेकिन आरक्षिणम और आरक्षिणम दोषम बोले और आरक्षी दोषी है, इस प्रकार से उन्होंने माना, तो यहाँ द्वितीय विभक्ति, यहाँ भी, यहाँ अमन्यत। किंतु प्रमाणम अभावात, तो प्रमाण प्लस अभावात तो प्रमाणाभावात, ठीक, प्रमाण, प्रमाण के अभाव में, एविडेंस की कमी में, तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी, प्रमाण, प्रमाण प्लस अभावात, अभावात दिया है, यहाँ आ हो जाएगा और यहाँ पर आ, दोनों को मिलाया बड़ा आ और बड़ा आ की जब मात्रा लगेगी इसमें तो ये बनेगा आपका क्या, प्रमाणा भावात बनेगा। तो यहाँ पंचमी विभक्ति भी लगी हुई है, दीर्घ संधि भी लगी हुई है। सह निर्णय तुम, ठीक, सामान्य वह निर्णय तुम में निर्णय नी उपसर्ग है, निर्णय तुम निर्णय देने के लिए तुमन प्रत्यय लगा हुआ है। ना आसकनोत, तो ना प्लस आसकनोत, तो यहाँ पर भी हमारी क्या है, दीर्घ संधि हो जाएगी, ना आसकनोत, ठीक, ना आसकनोत बराबर ना आसकनोत, ठीक, तो यहाँ पर आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी। फिर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, फिर क्या होगा आपका, तो फिर यहाँ पर आपको देखना है नोत सकनोत, ठीक, जैसे प्राप्नोत, तो यहाँ आपका लगा हुआ है प्राप्नोत, तो लंग लकार का रूप लगा हुआ है और यहाँ आपका प्रथम पुरुष एक वचन का रूप ततो असौ, ततः प्लस असौ असौ तो ततो असौ, तौ द्विविध सह तौ, द्विवचन का रूप दिया हुआ है। अग्रमे में सप्तमी का एक वचन, दिने में सप्तमी का एक वचन, उपस्थातुम, उप उपसर्ग, उप उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से तुमन प्रत्यय से बनेगा उपस्थातुम। क्या बनेगा? उपस्थातुम। तो यहाँ तुमन प्रत्यय लग जाएगा। आदिष्ट बान में भी यहाँ पर आपका कितवतु प्रत्यय लगा हुआ है, बत को बान हो जाएगा। अन्य दयु माने अन्य दिन, तो यहाँ प्रथमा का एक वचन, तौ में द्वितीय विभक्ति और द्विवचन, और इसमें सप्तमी का एक वचन, स्व स्व आपका अव्यय है जो अपने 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 पक्ष, पक्षम माने पक्ष को, तो द्वितीय विभक्ति पुनः माने दोबारा। स्थापित बनतौ, स्थापित बनतौ में भी आपका द्विवचन का रूप लगा हुआ है। तदैव में तदा प्लस एव बराबर तदैव, तदा प्लस एव, तो आ के बाद ए आने पर क्या बन जाएगा? आई बन जाएगा, बन जाएगा ऐव बन जाएगा, यहां पर बन जाएगा तदैव। क्या बनेगा? तदैव, वृद्धि संधि हो जाएगी। कश्चित में कह धन चित हो जाएगा, यहां पर कह धन चित, तो यहां पर विसर्ग संधि। तत्रत्य तो ल्यप प्रत्यय कर्मचारी सम प्लस आगत्य बराबर समागत्य, नी प्लस अवेदयत तो न्यवेदयत, यत माने जो, इतः तथा बोले यहाँ क्रोशद्वय अंतराले, तो यहाँ पर भी दीर्घ संधि हो गई है, द्वय प्लस अंतराले बराबर द्वय अंतराले, सप्तमी का एक वचन। कश्चित जना, तो यहाँ उत धन ज्वलह बनता है जैसे वैसे ही कश्चित प्लस जना, तो यहाँ व्यंजन संधि हो जाएगी। Can plus अपि बराबर केनापि, तृतीय विभक्ति भी है और यहाँ दीर्घ संधि भी है। हतः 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 वो हंति घिता हंति हता घ्नंति, तो यहाँ द्विवचन का रूप लगा हुआ है, प्रथमा पुरुष लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का, ठीक। तो यहाँ षष्ठी विभक्ति का एक वचन तस् लगा हुआ है। मृत शरीरम द्वितीय विभक्ति, मृत शरीर को, राजमार्गम में द्वितीय विभक्ति, निक्साम माने समीपे, और ये निक्साम अविता परिता उभयता निक्सा हा प्रतियोगे द्वितीय, वहां द्वितीय विभक्ति लगती है। वर्तति माने अस्ति माने है। आदिश्यता में द्वितीय विभक्ति किम माने क्या, करणीयम में भी अनियर प्रत्यय लगा हुआ है। न्यायाधीश में प्रथमा का एक वचन रूप दिया है, आरक्षणम में द्वितीय विभक्ति। अभियुक्तम माने उस आरोपी को, तो द्वितीय विभक्ति, चा माने और, और तम में भी द्वितीय विभक्ति सह तम, सबम माने सव को, तो द्वितीय विभक्ति। न्यायालय में सप्तमी विभक्ति का एक वचन जैसे रामे वैसे ही बनेगा आपका न्यायालय, तो यहां पर भी आपका क्या हो जाएगा, सप्तमी का एक वचन। आने तुम में तुमुन प्रत्यय लगा है आदिष्टवान में, आ उपसर्ग पूर्वक दिस धातु से कितवतु प्रत्यय लग करके आदिष्टवान बनता है, बन जाएगा आदिष्टवान, ठीक है ना। तो यहां आदिष्टवान बन जाएगा। और आगे देखेंगे इसके शब्दार्थ को। शब्दार्थ देखें, लिखा हुआ है अग्रिम दिने अगले दिन, चोर्या अभियोगे माने चोरी के अभियोग में, तो चोरी के आरोप में, चोरी के आरोप में, और नीतवान का मतलब ले गया, उभाभ्याम का मतलब दोनों से, श्रुतवान का मतलब सुना, वृत्तम अवगत का मतलब बात जान करके, आरक्षणम माने सैनिक को, आरक्षणम का मतलब सैनिक को, दोष भाजनम माने दोषी और निर्णेतुम माने निर्णय करने में न अशक्नोत नहीं कर सका। उपस्थातुम माने उपस्थित होने के, आदिष्टवान माने आदेश दिया, अन्य दयु माने अगले दिन, स्थापित वंतौ माने दोनों ने स्थापित किया। तदैव माने तभी, तत्रत्याह माने वहां के, तभी वहीं वहां के, क्या वहां के, समागत्य माने आकर के, और न्यवेदयत माने प्रार्थना की, क्रोशद्वय अंतराले दो कोश के मध्य, कश्चित जनाः माने कोई जन, कोई जन हताह माने मारा गया, आदिश्यताम माने आदेश दीजिए, केनापि माने किसी के द्वारा, केनापि मतलब किसी के द्वारा, करणीयम इति माने करना चाहिए, आने तुम आदिष्टवान माने लाने के लिए आज्ञा दी, लाने के लिए क्या दे दी, आज्ञा दे दी। अनुवाद को देखिएगा, अनुवाद में क्या दिया हुआ है यहाँ पर, अनुवाद में दिया है आपके, और अगले दिन वह सिपाही, और अगले दिन वह सिपाही चोरी के आरोप में उसको न्यायालय में लाया। न्यायाधीश बंकिम चंद्र ने दोनों का अलग अलग विवरण सुना। सारी बात जानकर के उसने उसको निर्दोष मानकर, निर्दोष माना और सिपाही को दोषी, किंतु प्रमाण के अभाव में से वह निर्णय नहीं कर सका। फिर उसने उन दोनों को अगले दिन उपस्थित होने का आदेश दिया। दूसरे दिन उन दोनों ने न्यायालय में अपना अपना पक्ष फिर स्थापित किया। तभी वहां आ किसी कर्मचारी ने आकर निवेदन किया कि यहां से दो कोस के मध्य कोई पुरुष किसी के द्वारा मारा गया, उसका मृत शरीर राजमार्ग के समीप माने रोड के किनारे आदेश पड़ा हुआ है, तो रोड के किनारे समीप है, आदेश दीजिए क्या करना चाहिए। न्यायाधीश ने सिपाही और अभियुक्त को उस शव को न्यायालय में लाने के लिए आदेश दिया। अब यहां पर पूरी मसला मसला को आपको समझ जाना चाहिए कि पहले दिन जब दोनों का विवरण सुना न्यायाधीश ने, तो न्यायाधीश ने यह मान लिया था कि जो अतिथि है वह निर्दोष है और जो आरक्षी है, जो सिपाही था, वह दोषी है। लेकिन उस दिन उनके पास कोई प्रमाण नहीं था, इसीलिए उन्होंने उन दोनों को दूसरे दिन बुलाया कि मैं कल तुम्हारे फिर से इस बात को सुनूंगा और अच्छे से विचार करके मैं तुम्हारे इस निर्णय को सुनाऊंगा। तो फिर दूसरे दिन जैसे ही उनको बुलाया और उनके विवरण को सुनने वाले थे, उसी समय मध्य में उनका एक कर्मचारी आता है और वो उनसे निवेदन करता है कि राजमार्ग के पास में कोई एक मृत शरीर पड़ा हुआ है, किसी के द्वारा मारा गया है। फिर वहां पर उस शरीर को उठाने के लिए, उस बॉडी को उठाने के लिए इन दोनों को भेजा जाता है।
लेकिन वास्तविकता में क्या है, इस पाठ में वो एक यहाँ पर नाटक चल रहा है। वो नाटक क्या है आप पहले देख पढ़ भी चुके होंगे part one, part two, part three के आधार पर, लेकिन इसमें आप लोगों को ध्यान रखना है कि यही सस्पेंस हमारी पूरी कहानी यहाँ पर स्मरण हो जानी चाहिए, जिससे कि बनने वाले प्रश्न हमसे क्या हो, अच्छे से बन सकें। ध्यान रखिएगा, क्योंकि कहानी कोई बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, बस कहानी को दिमाग में स्थिर करना है, क्योंकि प्रश्न के लिए, क्योंकि वहां पर आपसे पूछा जाएगा प्रश्न में कि कौन शव को लेने के लिए गया, तो आपको पता होना चाहिए कि सिपाही और अभियुक्त माने आरोपी दोनों गए। न्यायाधीश कौन था? बंकिम चंद्र चटर्जी थे। कौन दोनों के मध्य में आया? एक निवेदन करने वाला कर्मचारी दोनों के मध्य में आया। किसके यहां पर चोरी हुई, क्या लेकर के जा रहा था, ये कहानी हमारे दिमाग में होनी चाहिए। ऐसा बिल्कुल कहानी सेटअप हो जाए कि एक भी प्रश्न आए हमसे तत्काल बन जानी चाहिए। ये हम लोगों को बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर हम इस प्रकार से कहानी को बहुत अच्छे से व्यवस्थित क्रम से रख लेते हैं तो फिर इसके बाद कोई भी हम उसको वो नहीं कर सकता। पांचवें नंबर का पैराग्राफ है, ध्यान दीजिएगा, इसको आराम से पढ़ना है। देखिए देखिएगा, आदेशम प्राप्त, हमारा पांचवें नंबर का जो पैराग्राफ रहेगा उसमें क्या दिया हुआ, आदेशम प्राप्य उभौ प्राचलता। अब वहां से जैसे उन्होंने आदेश दिया कि जाओ तुम दोनों क्या करके आओ, उस बॉडी को लेकर के आओ, उस शव को लेकर के आओ जो राजमार्ग के पास में पड़ी हुई है। तो चलो वहां से चल देते। आदेशम प्राप्त उभौ प्राचलता चलताम तत्रोपेत काष्ठ पटले निहितम पटाच्छादितम देहम स्कंदेन वहन्तौ न्यायाधिकरणम प्रति प्रस्थितौ। आरक्षी सुस्पष्ट देह आसीत अभियुक्तश्च अतीव कृशकायः भारवता शवस्य स्कंधेन वहनम तत्कृते दुष्करम आसीत्। सः भारवेदनया क्रन्दति स्म। तस्य क्रन्दनं निशम्य मुदित आरक्षी तम उवाच, रे दुष्ट, तस्मिन् दिने त्वया अहं चोरिताया मंजूषाया गृह्णात वारिता। इदानीं निजकृतस्य फलं भुङ्क्ष्व। अस्मिन् चौर्याभियोगे त्वं वर्षत्रयस्य कारादण्डं लप्स्यसे इति प्रोच्य उच्चैः आहसत्। यथा कथंचित् उभौ सब आनीयम सबम आनीयम एकस्मिन् चत्वरे स्थापितवन्तौ स्थापित वन्तौ। देखिए इसको पढ़ने के बाद अब आपको ध्यान से देखना है कि यहां पर क्या बात की गई है, ठीक है ना। उन्होंने कितनी सुंदर बात यहां पर की हुई है, ठीक है ना। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो कितनी सुंदर बात कर रहे हैं।
आदेशम प्राप्त, मानो दोनों का आदेश प्राप्त किया और वहां से वो क्या हो गए, निकल पड़े, दोनों वहां से निकल पड़े। और देखें आदेशम माने आदेश को प्राप्त में प्रा उपसर्ग पूर्वक ल्यप धातु से आप धातु प्रा उपसर्ग है, आप धातु ल्यप प्रत्यय से यहां पर बन गया है प्राप्य। और उभौ का मतलब होता है दोनों, और चल प्रा अर्चलताम, प्रा आचलताम, ठीक, आचलताम जो रूप लगा हुआ है वो भी द्विवचन का रूप लगा हुआ है और लंग लकार भूतकाल का रूप है। आचलत, आचलताम, आचलन ऐसे रूप बनेगा और प्रा उपसर्ग आपका रहेगा। क्या रहेगा? प्रा उपसर्ग रहेगा, ध्यान रखिएगा। तो आदेश पाकर के दोनों वहां से चलते हैं। तत्र उपेत्य, और वहां पर उसके समीप पहुंच करके, उस बॉडी के समीप पहुंच करके काष्ठ पटले, काष्ठ पटल मतलब एक लकड़ी के पटल पर उन्होंने क्या किया, उसको निहितम माने रख करके, पटाच्छादितम माने पट माने होता है वस्त्र और आच्छादितम का मतलब होता है ढका हुआ, ठीक है ना। पटाच्छादितम माने कपड़े से ढके हुए, देहम माने देह को, स्कंदेन माने कंधे पर, स्कंधेन का मतलब कंधे, कंधे से, वहंतौ माने वहन करते, दोनों ने कंधों पर रख लिया। और न्यायाधिकरणम, और न्यायाधीश जो न्याय करने वाले थे, और प्रति माने उस न्यायाधीश न्याय करने वाले की प्रति माने और प्रास्थितौ माने चल दिया, दोनों चल देते हैं। तो यहां पर भी द्विवचन का रूप लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा इस प्रकार से, ठीक। तत्र और उपेत में यहां गुण संधि है, काष्ठ पटले में सप्तमी का एक वचन रूप लगा हुआ है। और निहितम में, निहितम में मतलब रखना, निधातु है, और पट प्लस आच्छादितम तो दीर्घ संधि हो गई है, पट आच्छादितम, आच्छादितम का मतलब ढकना और पट माने वस्त्र। देहम में द्वितीय विभक्ति, स्कंधेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। बहती बहतौ, देखो बहता बहन बहतौ बहंतौ ऐसे बनेगा तो द्विवचन का रूप लगा हुआ है। और न्याय, न्याय प्लस अधिकरणम, न्यायाधिकरणम, न्याय करने वाले, न्याय के अधिकार को करने वाले प्रति माने और, और प्रतियोग में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है यहाँ, ठीक। प्रस्थितौ आरक्षी माने सिपाही, सुपुष्ट देहा, सुपुष्ट देहा माने उसका जो देह था, उसकी जो स्पष्ट देह थी वो कैसी थी, तंदुरुस्त थी, अच्छा था, हट्टा कट्टा था, आसीत माने था। अभियुक्ता माने जिसके ऊपर चोरी का आरोप लगा हुआ था वह कैसा था, अभियुक्ता, आरोपी कैसा था, अतीव कृशकाया मतलब बहुत ज्यादा दुर्बल था, कमजोर था। भार बता अर्थात उस भार के भार को सवस्य माने सौ के भार को स्कंधेन माने कंधे पर, कंधे से वहनम माने उठाने में तत्कृत्य दुष्कर्म आसीत, उसके लिए असहनीय था। वह क्या नहीं कर सक रहा था, वह कंधे से उस, उस बॉडी को उठाने में अक्षम था, सक्षम नहीं था।
सा माने वह भार वेदनया, वह भार वजन के कारण से, भार वेदनया, वेदनया माने दुखी होना, भार के दुखी होने, भार के, भार के कारण क्या हो गया, क्रंदति माने रोना, इस, इस माने था, रोने लगा था। तस् माने उसके, क्रंदनम माने उसके रोने को सुन करके, निशम्य माने सुन करके, मुदित माने प्रसन्न, आरक्षी माने सिपाही, तम उवाच माने उससे बोला। उसने जैसे ही देखा कि वह रोने लगा है तो उसके रोने की आवाज को सुन करके वह क्या है, वह प्रसन्न होने लगा आरक्षी, तम उवाच और बोला, रे दुष्ट, अरे दुष्ट, संबोधन लगा हुआ है। सबस्य में षष्ठी विभक्ति, स्कंदयन में तृतीय विभक्ति और तत्कृति में सप्तमी विभक्ति, दुहधन कर्म में यहाँ पर आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी। आसीत मतलब था, लंग लकार लगा हुआ है। सामान्य वह भार वेदनया में तृतीय विभक्ति और कृंदति कृंदता कृंदंती, तो यहाँ पर भी आपका लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा, इसमें माने था। तस्य माने षष्ठी का एक वचन, क्रंदनम में द्वितीय विभक्ति, निशम्य में ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है, सम धातु से नि उपसर्ग, मुदित माने प्रसन्न होना, आरक्षी माने सिपाही, तम उवाच और बोला, रे दुष्ट, यहां पर संबोधन लगा हुआ है, रे दुष्ट, तस्मिन, तस्मिन में सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन सप्तमी का एक वचन, तस्मिन दिन, उस दिन, त्वया अहम तुम्हारे द्वारा मुझे, मैं तुम्हारे द्वारा मैं चोरितायाह मंजूसाया गृह्णात वारिता, अर्थात तुम्हारे द्वारा मैं जो चोरिताया माने चोरी से, मंजूसाया माने पेटी को, गृहणात माने ग्रहण करके, वारिता माने छोड़ दिया था, मैंने लेकर के उस तुम्हारे, तुमने मुझे पकड़ लिया था इसलिए उस पेटी को मुझे छोड़ना पड़ा। इदानीम निज कृतकस्य, इसलिए उसी उस, उस समय के इस कृत को, तुम्हारे द्वारा किए गए कृत को, फल को, फल को भुंक्ष्वा माने भोगो, भोगो अस्मिन चोर्याभियोगे, इस चोरी के आरोप में सप्तमी का एक वचन और पंचमी का एक वचन यहाँ पर देखो लगा हुआ है तृतीया, और यहाँ पर चोरिताया माने चोरी की, चोरी से तृतीया विभक्ति, गृहणात् में पंचमी और यदा निज कृतकस्य में यहाँ षष्ठी का एक वचन, फलम में द्वितीया, भुंक्ष्वा अस्मिन इस चोरी के अभियोग में षष्ठी सप्तमी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति, त्वयं मन तुम वर्षत्रयस मन तीन वर्ष का, कारादंडम मन कारादंड माने जेल, जेल में लपस्यति माने प्राप्त करोगे, इति प्रोच्च उच्चई, इस प्रकार से वह क्या है बोला, ऊंची आवाज में बोला, आ हसत और हंसने लगा। यथा कथंचित बोले जैसे कुछ भी, उभौ माने दोनों, शवम आनियम माने उस शव को लाए, एकस्मिन चत्वरे, एक चत्वरे माने एक चबूतरे पर स्थापित बनता माने स्थापित कर दिया। अब यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि यहाँ छोटी-छोटी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कि चोरी का आरोप किसके ऊपर लगा है, उसको कितने वर्ष का ये वो मिल रहा है, कारावास मिल रहा है, तीन वर्ष का कारावास मिल रहा है, और जोर से हंसने लगा है, वो दोनों ने बॉडी को कहाँ पर रखा, चत्वरे स्थापित बनता हो। तो ये प्रश्न आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो ये प्रश्न आपके वहां पर एक्सरसाइज में सारे मिलने वाले।
बिल्कुल मिलेंगे, पूरे मिलेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक। शब्दार्थों को देख लीजिए। प्राप्त माने पाकर के, प्राप्त का मतलब पाकर के, उभौ माने दोनों, और तत्रुपेत माने वहां पास जाकर के, कहा बॉडी के पास जाकर के, काष्ठ पटले माने लकड़ी के तख्ते पर, निहितम माने रखा गया, पटाच्छादितम माने कपड़े से ढका हुआ, और स्कंधेन माने कंधे से, कंधे से उन दोनों ने उसको उठाया और क्या करने लगे, वहां से चल दिए। बहंतौ माने धारण करते हुए, बहंतौ का मतलब धारण करते हुए, और कृशकाय का मतलब दुर्बल शरीर, कृशकाय का मतलब दुर्बल शरीर, अतीव माने अत्यधिक, भारवतः माने भारी, और भार वेदनया माने भार, भार की पीड़ा से, कृंदति इसमें माने रोने लगा, निशम माने सुनकर के, मुदित माने प्रसन्न, मुदित मतलब प्रसन्न, तम उवाच माने उससे बोला, किससे, जिसके ऊपर चोरी का आरोप लगा। सिपाही बोला, बारिता माने रोका गया, बोले तुम्हारे द्वारा मैं उस दिन रोका गया था, भुंक्ष्वा माने अब भोगो, लपस्यते माने प्राप्त करोगे तीन वर्ष की सजा, प्रोच्य माने कह करके, चत्वरे माने चौराहे पर, सब अनियम माने सब ला करके, तोयम अहम माने तुम्हारे द्वारा मैं, दुष्कर्म माने कठिन, दुष्कर्म का मतलब कठिन। आगे देखें, अनुवाद देख लीजिए, इसका अनुवाद उन्होंने दिया है। अनुवाद आपको कहानी तो पूरी समझ में आ गई है, अब इसको एक सिस्टम से देख लीजिए, नियम से कैसे देखो देखना है। आदेश पाकर के दोनों चल पड़े और वहां जाकर के, वहां पास जाकर के लकड़ी के तख्ते पर रखा हुआ, कपड़े से ढका हुआ शरीर कंधे पर ढोते हुए न्यायाधीश की ओर चल पड़े। सिपाही सुपुष्ट देह वाला और अभियुक्त अत्यधिक कमजोर शरीर वाला, भारी शरीर को कंधे पर वहन करना उसके लिए कठिन था और वो उठा नहीं सकता था क्योंकि कमजोर था। वह भार की पीड़ा से रोने लगा। उसका रोना सुनकर के प्रसन्न सिपाही उससे बोला, रे दुष्ट, अरे दुष्ट, उस दिन तुम्हारे द्वारा मैं चोरी की पेटी को ग्रहण करने से रोका गया, अब अपने कर्म का फल भोगो। इस चोरी के आरोप में तुम तीन वर्ष का कारावास प्राप्त करोगे। और इस प्रकार कहकर के चोर से हंसा। जैसे तैसे दोनों ने शव को लाकर के एक चौराहे पर रख दिया, चौराहे पर रख दिया। और चत्वरे का मतलब चौराहा भी कह सकते हैं, चत्वरे का मतलब एक चबूतरा टाइप का भी कह सकते हैं। उन्होंने चौराहे पर रख दिया और वहीं पर उसका न्याय होने लगा। आगे देखेंगे छठवें नंबर का हमारा पैराग्राफ है, ध्यान से देखिएगा। छठवें नंबर के पैराग्राफ में क्या दिया है, न्यायाधीशन।
पुनः स्तौ घटनायाः विषये वक्तुम आदिष्टौ आरक्षिणे निज पक्षं प्रस्तुतवती। आश्चर्यम अघटत सः सभा प्रवारम प्रवारकम अपसार्य न्यायाधीशम अभिवाद्य निवेदितवान मान्यवरः एतेन आरक्षिणा अध्वनि यदुक्तं तत् वर्णयामि। त्वयाहं चोरितायाः मंजूषायाः गृह्णाद वारिता, अतः निज कृत्यस्य फलं भुङ्क्ष। अस्मिन् चौर्याभियोगे त्वयं वर्षत्रयस्य कारादण्डं लप्स्यसे इति। न्यायाधीशः आरक्षणे कारादण्डम् आदिश्य तं जनः ससम्मानं मुक्तवान्। देखें बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा कितना सुंदर न्याय किया गया कि मतलब कोई एक निर्दोष व्यक्ति को सजा ना मिल जाए, और निर्दोष को सजा देना मतलब न्यायाधीश के पद पर बैठने का क्या है, बहुत बड़ा अपराध है। अगर न्यायाधीश ने सूझबूझ के साथ एक क्या उन्होंने एविडेंस की व्यवस्था की, मतलब उन्होंने नाटक किया कि एक व्यक्ति मर गया है और उसमें एक जिंदा व्यक्ति को लपेट दिया कपड़े में और वहां पर उसको रख दिया। जब ये दोनों वहां गए तो उस बॉडी को ला रहे थे और आपस में बातचीत कर रहे थे, वो बॉडी सब सुन रही थी, सब कुछ सुन रही थी, और यहां आकर के वही बॉडी पूरा गवाह देती है कि ये दो आरोपी नहीं, ये आरोपी है। सही निर्णय हो जाता। तो ये ऐसा ऐसा भी होता है, ध्यान रखिएगा। ठीक, अब यहां पर आपने इसको पढ़ा पैराग्राफ को, यहां पर देखिएगा उन्होंने क्या कहा। न्यायाधीश के द्वारा पुनः घटनायाः विषये वक्तुम आदिष्टा। न्यायाधीश के द्वारा जैसे ही वो लेकर के वहां पर बॉडी को लेकर के आ गए, फिर न्यायाधीश ने आदेश दिया और दोबारा से उस घटना के विषय में बोलने के लिए कहा। तो आरक्षणे माने सिपाही निज पक्षम प्रस्तुतवती, अपने पक्ष को रखने लगा और आश्चर्य अघटत, तभी आश्चर्य घटा, एक आश्चर्य की बात हुई। सहसवम, वही जो बॉडी वहां पर ले आए थे दोनों लोग, वही प्रवारम प्रवारकम अपसार्यम, अपने ऊपर जो कपड़ा रखा हुआ था उस कपड़े को निकाला और न्यायाधीशम अभिवाद्य, न्यायाधीश को निवेदन किया, अभिवादन किया। निवेदितवान मान्यवर, बोले मान्यवर एतेन आरक्षण आध्वनि, इस आरक्षी माने सिपाही के द्वारा अध्वनि वाले मार्ग में, अध्वनि का मतलब होता है मार्ग में, यदोक्तम जो कुछ कहा गया है तद वर्णयामि, वो मैं आपसे बताता हूं, वर्णन करता हूं। तया अहम चोरिताया, उसने ये कहा है कि तुम्हारे तुम्हारे द्वारा मैं चोरी के आरोप में, तुम्हारे द्वारा बोले त्वया अहम, तुम्हारे द्वारा अहम माने मैं, मुझे चोरी ताया चोरी की गई मंजूसाया बोले मंजूसा को गृहणात माने ग्रहण करने से वारिता बोले पकड़ा गया था। अतः उस निज कृत्य, वो तुम्हारे द्वारा किया गया एक कृत्य था, उस कृत्य का तुम फल भोग रहे हो। अस्मिन चौर्याभियोग, इस चोरी के आरोप में तुम त्वयं माने तुमको वर्षत्रय बोले तीन वर्ष की कारादंडम माने कारागास अपन लपस्यते माने प्राप्त होगी। ठीक, न्यायाधीश के द्वारा आरक्षी को कारादंडम आदेश, उस सिपाही को जेल दी, जेल की जेल दिया गया और तम जन्म सा सम्मान मुक्त और उस व्यक्ति को ससम्मान छोड़ दिया गया। तो यहाँ इस प्रकार से इसका अर्थ है। और आप देख लीजिए इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी को, न्यायाधीशेन तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। न्यायाधीश में क्या लगा हुआ है? न्यायाधीशेन तृतीय विभक्ति का एक वचन और पुनः स्तौ, पुनः माना दोबारा, तो यहां पर विसर्ग संधि हो जाएगी। पुनः स्तौ, पुनः स्तौ घटनायाह में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है। विषय में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। विषय में सप्तमी विभक्ति का एक वचन। वक्तुम आदिष्टौ, यहां पर भी वक्तुम आदेश दिया, तो दोनों को आदेश दिया उन्होंने, तो द्विवचन रूप लगा है। आरक्षणी, आरक्षी निज पक्षम, अपनी पक्षी को, अपने पक्ष को प्रस्तुतवती, लट लकार प्रथम वचन, प्रथम पुरुष एक वचन। आश्चर्यम आघट, आश्चर्यम अलग हो जाएगा, आघटत जो रूप लगा हुआ है आपका लंग लकार का रूप लगा। एक घटना घटी, सह माना वह और सवह माना सौ, प्रथमा का एक प्रवार कम अपसार्य, कपड़े को न्यायाधीशम अभिवाद्य, न्याय न्यायाधीश को अभिवादन करते हुए निवेदित वान में कितवतु प्रत्यय लगा हुआ है। ठीक, मान्यवरा में संबोधन लगा है एतेन, तो ऐसा एतम एतेन तृतीय विभक्ति एतत् के रूप है। आरक्षणा में तृतीय, आरक्षी के द्वारा अध्वनि माने मार्ग में यहाँ तृतीय लगी है, यहाँ तृतीय, तृतीय का एक वचन यत उक्तम, यहाँ व्यंजन संधि यत प्लस उक्तम बराबर यद उक्तम, तृतीय का एक वचन तत् तद वर्णयामी, वर्णयामी यहाँ कहाँ का रूप लगा हुआ है? उत्तम पुरुष एक वचन का वर्णयामी वर्णयावह वर्णयामः, ऐसे रूप बनेगा। त्वया अहम, त्वया अहम तुम्हारे द्वारा, अहम माने मैं, ठीक, त्वया अहम चोरितायाह, तो यहां पर आपका लगा हुआ है षष्ठी विभक्ति एक वचन, मंजूषाया में भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन, गृहणात् में पंचमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, बारितः में प्रथमा का। अतः निज कृत्यस्य, तो यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का एक वचन, फलम माने फल को, भुंक्ष्व माने भोगो। अस्मिन सप्तमी का एक वचन, चौर्य अभियोगे, चौर्य प्लस अभियोगे तो चौर्याभियोगे, दीर्घ संधि भी है और सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप भी लगा हुआ है। तुम माने तुम, वर्षत्रयस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा, ध्यान रखें। कारादंडम, कारादंडम लपस्यसे, ये मध्यम पुरुष का एक वचन का रूप लगा है, कर्मवाच की क्रिया लगी हुई है। ठीक, न्यायाधीशा में प्रथमा का एक वचन, आरक्षणे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, कारादंडम आदेश, कारादंड को आदेश दिया, कारादंड का आदेश दे दिया, तम माने सह तम, तो द्वितीय विभक्ति तम माने उसको, जन्म माने व्यक्ति को, उस व्यक्ति को ससम्मानम, सम्मान के साथ मुक्तवान माने मुक्त कर दिया। तो यहाँ मुच धातु है और कितवतु प्रत्यय लगा हुआ है, वत को वान हो जाएगा। ठीक, समझ में आया इसका। आप शब्दार्थ देखिएगा इसके।
शब्दार्थ देख लीजिए, शब्दार्थ में क्या दिया है, पुनः स्तव। शब्दार्थ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यहां तक कि कहा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण शब्दार्थ ही होते हैं। पाठ को पढ़ने के लिए शब्दार्थों को जानना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये ऐसे नहीं है, शब्दार्थ क्यों दिए जाते हैं, ताकि कठिन से कठिन शब्दों का अर्थ हम क्या कर सकें, स्पष्ट कर सकें और पाठ का सार निकाल सकें। आपसे पूरा ना बने कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जहां जहां ये शब्द दिए हुए हैं उसको जोड़ते जाओ तो आप फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट तो अर्थ निकाल ही लोगे ना। इसलिए इनको जरूरी है। पुनः स्तव माने फिर उन दोनों ने घटनायाह माने घटना के वक्तुम आदिष्टो माने कहने के लिए आदेश दिया। प्रस्तुतवती बोले प्रस्तुत करने पर प्रवारकम अपसार माने उत्तरीय वस्त्र हटाकर, जो उनके ऊपर ऊपर डले हुए वस्त्र थे उनको हटा करके न्यायाधीशम अभिवाद, न्यायाधीश का अभिवादन करके आरक्षिणा माने सिपाही के द्वारा, और जो वहां पर बॉडी के रूप में जो गया हुआ था, जो कपड़ों को वहां पर पहने हुए था, और उसको क्या कर दिया, उसको हटा करके वो अभिवादन करता है। किसके? उनका अभिवादन करता है, न्यायाधीश का अभिवादन करता है। आध्वनि, आध्वनि माने मार्ग में, यद उक्तम माने जो कहा गया है, कारादंडम आदेश, जेल की सजा का आदेश दिया, मुक्तवान माने मुक्त कर दिया, और उसको उन्होंने क्या कर दिया, मुक्त कर दिया। किसको मुक्त कर दिया है? किसको मुक्त किया? उस व्यक्ति को जो अपने पुत्र से मिलने के लिए बहुत तीव्र गति से जा रहा था। न्यायाधीश के द्वारा पुनः उन दोनों को घटना के विषय में बताने के लिए आदेश दिया गया। सिपाही के अपने पक्ष प्रस्तुत करने पर आश्चर्य घटा। उस शव ने ऊपरी वस्त्र हटाकर के न्यायाधीश का अभिवादन कर न्याय निवेदन किया, मान्यवर, इस सिपाही के द्वारा मार्ग में जो कुछ कहा गया है वह मैं बताता हूँ। तुम्हारे द्वारा मैं चोरी की पेटी को ग्रहण करने से रोका गया, अतः अपने कर्म का फल भोगो। इस चोरी के आरोप में तुम तीन वर्ष की जेल जेल और दंड प्राप्त करोगे। तुम तीन वर्ष की जेल और दंड प्राप्त करोगे। इस प्रकार से वहां पर उन्होंने उसको बताया। ठीक, अब यहां सेवन नंबर का हमारा जो दिया हुआ है, क्या कहा गया है, यहां पर ध्यान से देखिएगा कि अतएव उच्यते दुष्कराण्यपि कर्माणि मति वैभवशालिनी और नीतिम युक्तिम समालंब्य लील एव प्रकुर्वते। कितनी सुंदर बात कही है उन्होंने। न्यायाधीश ने, कवियों ने कहा है कि इत अतः एव उच्यते, बोले इसीलिए कहा गया है। बोले क्या कहा गया कि दुष्कराण्यपि कर्माणि मति वैभवशालिनी नीतिम युक्तिम समालंब्य लीलैव प्रकुर्वते, लीलैव प्रकुर्वते। अर्थात बोले देखो अतएव उच्यते, इसीलिए कहा गया है कि दुष्कराण्यपि कर्माणि और मति वैभवशालिनी, जो व्यक्ति दुष्करण दुष्कर करने वाले होते हैं और ऐसे कर वाले मति वैभवशालिनी, और कितने कठिन से भी कठिन काम क्यों ना आ जाए, अपनी बुद्धि और वैभव के बल पर, नीति और युक्ति के बल पर वो क्या करते हैं, लीला नाटक करके उनको क्या कर देते हैं, साध लेते हैं, प्रमाण कर देते हैं। जैसे यहां पर भी एक भी एविडेंस नहीं था और बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपनी बुद्धि और बल का प्रयोग किया और किसी प्रकार से उन्होंने उसको न्याय दिलाया। अर्थात ये शुरुआत से ऐसी चली आ रही है प्रथा कि मति वैभवशालिनी, जो बुद्धि के वैभवशाली व्यक्ति होते हैं वो अपने लीला नाटक करके और किसी ना किसी प्रकार से न्यायोचित न्याय दिला देते हैं। एव उच्यते, तो यहां पर गुण संधि है, एव प्लस उच्यते, एव उच्यते, यहाँ आ आ जाएगा, यहाँ उ आ जाएगा, दोनों मिलेंगे तो उ बन जाएगा, बन जाएगा तो एव उच्यते, तो यहाँ गुण संधि हो जाएगी। और दुष्कराण्यपि, दुष्कर, दुष्कराणि प्लस अपि, तो यहाँ यण संधि हो जाएगा, दुष्कराणि, दुष्कराणि प्लस अपि, अपि, तो यहाँ यण संधि हो जाएगी, दुष्कराण और ई बाहर आ जाएगा और अपि हमारा यहां लग जाएगा। ई के स्थान पर हम क्या कर देंगे, दुष्कराण और ई के स्थान पर या हो जाएगा, प्लस अपि हमारा यहां लग जाएगा। लगेगा कि नहीं लगेगा, यहां अपि हो जाएगा और इसको जब हम मिलाएंगे तो ये हमारा बनेगा दुष्कराण्य, दुष्कराण्यपि, आ जुड़ जाएगा या में और पी बच जाएगा, दुष्कराण्यपि। तो मतलब यहां पर हमारा यण संधि इसमें हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसमें, यण संधि हो जाएगी। फिर कर्माणि, कर्मम कर्मे कर्माणि, प्रथमा का बहुवचन रूप लगा, क्या लगा है, प्रथमा का बहुवचन रूप लगा है। और मति वैभवशालिना, तो साली, शालिनी के रूप चलेंगे, मति वैभवशाली, तो मत वैभवशालिना, तो ये हमारा प्रथमा का बहुवचन है। नीति में द्वितीय विभक्ति, युक्ति में द्वितीय विभक्ति, सम प्लस आलंब्य, तो स्वालंब्य, ठीक। और लीला एव, लीला प्लस एव, तो लील एव बन जाएगा, लीलया प्लस एव, यहाँ लीलया बनेगा तृतीय, लीला के द्वारा, लीलया प्लस एव, तो यहाँ पर आपका वृद्धि संधि हो जाएगी, यहाँ आ हो जाएगा और यहाँ ए हो जाएगा, ए के बाद आ के बाद ए आने पर आई बनता है, क्या बन जाता है, आई बन जाता है। और इसको मिलाएंगे तो ये बनेगा हमारा क्या, लील यैव, लीलयैव इस प्रकार से बन जाएगा। प्राकुर्वते, प्रा उपसर्ग पूर्वक कुर्वते कुर, कुर्वेते कुर्वन्ते ऐसे बनेगा। तो ये भी हमारा कर्म क्या लग गया है, ए, कर्म उसकी आत्मनेपद की क्रिया लगी हुई है। यहाँ अन्वय देखिएगा, अन्वय में क्या कहा गया है उन्होंने कि मति वैभवशालिना दुष्कराणि कर्माणि अपि और नीतिम युक्तम समालंब्य और लीलिया यो प्रकुर्वते। मतलब जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं वो कठिन से कठिन कार्य को भी क्या है अपनी नीति युक्ति और लीला के द्वारा उनको संपन्न कर देते हैं। देखिएगा इसका भावा शब्दार्थों को देख लीजिए क्या कहा है, अत एव उच्यते, मतलब इसलिए कहा जाता है, इसीलिए कहा जाता है दुष्कराण्यपि माने दुष्कर भी, मति वैभवशालिना बोले बुद्धि और वैभव से युक्त, युक्तिम माने उपाय या युक्ति के द्वारा, समालंब माने आश्रय लेकर के, लीलयैव माने सुगमता से आसानी से क्या कर लेते हैं अपने इनके द्वारा उसको क्या कर देते हैं, संपन्न कर देते हैं। इसीलिए बोले कहा गया है कि बुद्धि और संपत्ति से युक्त मनुष्य दुष्कर कार्य भी नीति और युक्ति का आश्रय लेकर के सुगमता से आसानी से कर सकते हैं। बिल्कुल भी इसमें नो डाउट, बिल्कुल आराम से वह इस कार्य को कर सकते हैं, इसमें कोई शंका नहीं है। समझ में आ गया ना? तो यहां पर भी उन्होंने बहुत सुंदर बात कही है कि हम किसी भी प्रकार से अगर कार्य को करते हैं तो हमें कार्य को बुद्धि और बल के साथ करना चाहिए, इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए। इसके बाद उन्होंने देखिए अब इसमें हमारे कुछ प्रश्नों को रखा गया है, क्योंकि हम लोग कंप्लीट चैप्टर को पढ़ रहे हैं, ध्यान से इसको देखना है, ठीक है ना। यहां कहां पर देखिएगा थोड़ा सा, ठीक, यहां पर देखें, इसमें पहला प्रश्न हमारा दिया हुआ है। देखिए जरा पहले प्रश्न को, कैन पीड़ितः निर्धना जनः पदाति एव प्राचलत। कैन पीड़िता किसके द्वारा, किसके द्वारा पीड़ित, निर्धना माने जो धन से हीन व्यक्ति था, जनः माने व्यक्ति, पैदल ही, पदाति माने पैदल ही, एव माने ही, प्राचलत माने चल दिया। किस कारण से, किसके द्वारा वह पीड़ित था? तो निश्चित है कि वह धन के द्वारा, अर्थकार्शेन, अर्थकार्शेन माने होता है धन के द्वारा पीड़ित वह व्यक्ति, पदाति माने पैदल ही, प्रायेव चलत माने चल दिया था, पैदल ही चल दिया था। कैन पीड़िता, किसके द्वारा पीड़ित, किसके द्वारा पीड़ित, निर्धन जन पदाति यो प्राचलत। ठीक, तो केन में तृतीय का एक वचन लगा हुआ है, तो अर्थकार्शेन में भी तृतीय का एक वचन रूप लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो अर्थकार्शेन में भी हमारा तृतीय का एक, मतलब अर्थकार्शेन धन की पीड़िता होने के कारण वह पैदल ही चल दिया था। निर्धनः जना भूरी परिश्रम किम अर्जितवान, निर्धन माने धनहीन, जना माने व्यक्ति, जो धन से कमजोर व्यक्ति था, भूरी माने बहुत अत्यधिक, परिश्रम माने परिश्रम करके, किम माने क्या, अर्जितवान माने इकट्ठा करता है।
तो क्या इकट्ठा करता है अपने, देखिए बहुत मेहनत करने के बाद वह धन को एकत्रित करता है और अपने पुत्र को एक महाविद्यालय में क्या करवाता है, दाखिला करवाता है, एडमिशन करवाता है। उसका एडमिशन करवाने के लिए वह क्या है, धन को, वित्तम माने धन, तो यहाँ किम की जगह क्या हो जाएगा, वित्तम हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा। फिर दिया हुआ है वास्तु वस्तुतः चोरः का आसी, वास्तव में चोर कौन था, तो आप आंसर में दे दीजिए, कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख करके दीजिए कि वस्तुतः चोरः आरक्षिणः कौन था, आरक्षी आसीत। कौन था, आरक्षी माने सिपाही था वास्तव में चोर। चलिए आगे देखेंगे, प्रश्न क्रमांक हमारा चौथे नंबर का होगा। इसमें दिया हुआ है निहिताम मंजूसाम, निहिताम मंजूसाम आदाय कह पलायिता, मतलब रखी हुई उस पेटी को उठा करके कौन भागता है, कौन भागता है, आदाय माने लेकर के, और कह माने कौन, पलायिता माने वहां से पलायन करता है, भागता है। निहिता माने रखी हुई, मंजूसा माने मंजूसा पेटी को कौन लेकर के भागता है, भाई साहब चोराह। कौन, चोर लेकर के। अब यहां पर आरक्षी नाम नहीं चलेगा, आप सोचो कि आरक्षी माने सिपाही था तो हम लिख दें तो वो बिल्कुल नहीं, क्योंकि पहले स्पष्ट नहीं था कि कौन चोर है, लेकिन पहले चोर शब्द की बात आई थी, रात्रि में था, किसी ने देखा नहीं था, तो वो चोर ही कहलाएगा, ध्यान रखना इस बात का। कृशकाया का आसीत, कमजोर शरीर वाला कौन था, कृश माना होता है कमजोर और काय माना शरीर, कमजोर शरीर वाला कहा माना कौन, आसीत माना था, तो कौन था, निर्धन व्यक्ति था जो अतिथि था, अतिथि बना हुआ था, वही क्या था, अतिथि, कमजोर शरीर वाला था। भारवतः सबस्य स्कंधेन वहनम कस्य कृते दुष्करम आसीत, मतलब भार युक्त वह जो बॉडी थी, जो मरा हुआ शरीर था, उस भार युक्त शरीर को कंधे से वहन माने उठाने में, कस्य माने किसको, कृते माने दुष्कर्म माने कठिनता महसूस हो रही थी। किसको महसूस हो रही थी भाई, जो अतिथि था ना, जो निर्धन व्यक्ति था, अतिथि था, वह दुर्बल था, इसीलिए उसको क्या है, उसको उसको दिक्कत हो रही थी, कठिनाई महसूस हो रही थी, इसलिए अतिथि कस्य में अतिथि, अतिथि के रूप होंगे तो षष्ठी व्यक्ति एक वचन में बनेगा हमारा अतिथि। ठीक है ना, समझ में आ गया। आगे चलें, आगे देखिएगा, आगे दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक सात। प्रश्न क्रमांक सात में क्या दिया हुआ है, का प्रवारकम अपसार, कहा माने कौन, और अपसार प्रवारकम अपसार माने जो ऊपर उड़ा हुआ कपड़ा था उसको निकाल करके न्यायाधीशम अभिवादयति, इसमें न्यायाधीश को अभिवादन करता है। कौन करता है बताइए, बताइए जल्दी से। उनका एक क्या है, सवा, जो व्यक्ति था वो शव, जो बॉडी में वहां लिपटा हुआ था सफेद कपड़े में, वो उनका एक व्यक्ति था, तो उसको हम क्या कहेंगे, शव कहेंगे।
न्यायाधीश न्यायाधीश के द्वारा पुनः माने दोबारा, तौ माने उन दोनों को, कस्याह माने क्या चीज, के विषय, किस्या माने किसके विषय में, वक्तुम माने कहने के लिए आदिष्ट, आदिष्ट माने आदेश दिया, किसके विषय में कहने के लिए कहा, तो उन दोनों को बताइए जल्दी से। तो घटना आया, जो वहां पर घटना हुई थी रात्रि में दोनों के बीच में उसके घर में, तो कौन सी घटना हुई थी उसके बारे में उन्होंने दोबारा से कहने के लिए कहा। तो कस्याह में यहाँ पर भी षष्ठी का एक वचन लगा है, तो वहां पर भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगेगा, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखें, इसके बाद पूर्ण वाक्यन उत्तरम लिखत, पूर्ण वाक्य के द्वारा उत्तर देना है। प्रश्न क्रमांक एक दिया हुआ है, पिता किमर्थम व्याकुलम जाता, पिता किसके लिए व्याकुल हो रहा था, बताइए जल्दी, पिता किसके लिए व्याकुल हो रहा था? तो अपने पुत्र की रोग, उसकी बीमारी को सुनकर के वो व्याकुल होने लगा। तो तनुजस्य रुग्णताम, तनुजस्य रुग्णताम आकर्ण पिता व्याकुला जाता। तनुजस्य माने पुत्र की, रुग्णताम माने रोग बीमारी को, आकर्ण माने सुनकर के, पिता व्याकुला माने परेशान हो जाता है। तो तनुजस्य में षष्ठी व्यक्ति, रुग्णताम में द्वितीय व्यक्ति, आकर्ण में आ उपसर्ग है, कर्ण कर्ण धातु है, ल्यप प्रत्यय से आकर्ण बन जाएगा और पिता व्याकुला, व्याकुला में प्रथमा का एक वचन। प्रश्न क्रमांक आगे दूसरा देखेंगे, प्रबुद्धा ग्रामवासिना किम अकरोत्। प्रबुद्धा माने जागे हुए, ग्रामवासीना माने ग्रामवासी, क्या किम माने क्या, अकरोत् माने करते हैं। तो क्या करते हैं, वह तो आते हैं और अतिथि को ही चोर समझ करके उसको बुरा भला कहने लगते हैं, ठीक है ना। देखें, प्रबुद्धा ग्रामवासिना स्वगृहात निष्क्रम, अपने घर से निकल करके तत्र वहां पर आगच्छन माने आ जाते हैं। बराकम माने बेचारे, अतिथि माने अतिथि, अतिथि को, एव माने ही, चोरम माने चोर, मत्वा माने मान करके, आभर्त शयन माने बड़ा भरा बुला कहते हैं, भला बुरा कहते हैं, उसको बहुत भर, भला और बुरा कहने लगते हैं। तो प्रबुद्धा में प्रथमा का बहुवचन, ग्रामवासीना में प्रथमा का बहुवचन, स्वगृहात में पंचमी का एक वचन रूप लगा हुआ है। निष्क्रम में नि उपसर्ग पूर्वक क्रम धातु से ल्यप प्रत्यय लगेगा, तत्र माने वहां, आगच्छन माने आकर के, और वराकम माने बेचारे, अतिथि माने अतिथि को, द्वितीय विभक्ति एवं माने ही, चोरम माने चोर को, द्वितीय विभक्ति मत्वा माने मान करके, आभर्षयन माने भला भरा बुला कहते हैं। ठीक, आगे देखेंगे जनस्व क्रंदनम, जनस्य माने उस व्यक्ति के, क्रंदनम माने क्रंदन को, रोने को, निशम्य माने सुन करके, आरक्षी माने सिपाही, किम माने क्या, उक्तवान माने कहता है। क्या कहता है वह आरक्षी, क्या कहता है? जैसे ही वो रोने लगता है तो वो कहने लगता है कि तुमने उस दिन जो कार्य किया था उसी का ये परिणाम है, तुम्हारे द्वारा जो किया गया था तुमको तीन वर्ष की सजा होगी, ऐसा बोला था ना। जनस्य क्रंदनम निशम्य आरक्षी उक्तवान, उस व्यक्ति के रो रोने की आवाज को सुन करके आरक्षी बोला, रे दुष्ट, अरे दुष्ट, तस्मिन दिने तुम्हारे उस दिन तुम तोया माने तुम्हारे द्वारा, अहम माने मैं, चोरिताया माने चोरी की, ए, चोरी की, मंजूसाया माने पेटी को, गृहणात माने लेकर ग्रहण करने से, वारिता माने पकड़ा गया था।
इदानीम बोले इस समय निज कृत्य तुम्हारे द्वारा किए गए कृत्य को फलम माने फल को, फल को भुंक्ष्वा माने भोगो, और अस्मिन चौर्याभियोगे और इस चोरी के अभियोग में आरोप में त्वयं माने तुम वर्षत्रयस्य माने तीन वर्ष की कारादंडम माने जेल को लपस्य से माने प्राप्त करोगे। तुम तीन वर्ष की जेल को क्या करोगे, प्राप्त करोगे। तो दुष्ट में यहाँ संबोधन, तस्मिन में सप्तमी, इसमें सप्तमी, त्वया में तृतीया, अहम में प्रथमा, चोरिताया में षष्ठी का एक वचन, मंजूषाया में भी षष्ठी का एक वचन, गृहिणात में पंचमी का एक वचन, वारिता इदानीम माने इसी समय निज कृत्यस्य माने षष्ठी का एक वचन, फलम में द्वितीया, और अस्मिन में षष्ठी सप्तमी, चौर्याभियोगे में भी सप्तमी का एक वचन, वर्षत्रयस्य में षष्ठी का एक वचन, कारादंडम लपस्य से, तो ये मध्यम पुरुष का एक वचन का रूप लगा हुआ है। समझ में आया? आगे चले, आगे देखिएगा, न्यायाधीशः कथम न्यायम अकरोत, न्यायाधीशः कथम न्यायम अकरोत। न्यायाधीश माने न्यायाधीश ने, कथम माने कैसे, न्यायम माने न्याय को, अकरोत माने किया। कैसे न्याय को किया? तो उसने क्या किया था, एक राजमार्ग के पास एक शव को लिटा दिया था और वहां पर क्या कर दिया, न्यायाधीश ने आरक्षी को दंड दे दिया और उसको अतिथि को ससम्मान मुक्तवान। न्यायाधीशः आरक्षणे कारादंडम, आरक्षणी को कारादंड दिया, कारागार दे दिया, आदेश और आदेश दिया, और अतिथि को क्या कर दिया, ससम्मान मुक्तवान। ये इस प्रकार से उन्होंने न्याय किया। उनके न्याय की सभी लोगों ने क्या की, सराहना की। सराहना समझ रहे ना, सबको, सबने उसकी न्याय की क्या की, सराहना की। आगे देखेंगे। चलिए आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी और बहुत जल्द मैं आपके लिए अगली, अगले पार्ट को लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ते रहिएगा। कहीं पर भी कोई भी समस्या हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा, छोटी-छोटी बातों को भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जहां पर आपको समझ में नहीं आता है उस बात पर भी आपको चर्चा करनी है, ठीक। और चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो, CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board, MP board, आप कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब ही होता है कि आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता है और संपूर्ण कोर्स के साथ यूट्यूब पर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे। तो अच्छे तरीके से मस्त होकर के पढ़िएगा, परीक्षाएं आपकी नज़दीक है तो पढ़ते रहिएगा और उज्जवल भविष्य की हम लोग कामना करते हैं। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर उच्च क्वालिटी के साथ आप लोगों को अच्छे से अच्छे शिक्षकों के द्वारा मार्गदर्शन दिया जा रहा है। आप लोग पढ़ते रहिएगा मस्ती के साथ, magnet brains के साथ बने रहिएगा मस्ती के साथ, ध्यान रखिए। और हाँ, एक सूचना आप लोग सुनते जाइएगा, वो रहेगी क्या, कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के magnet brains के द्वारा शिक्षकों के मार्गदर्शन में हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर नोट्स तैयार करवाए गए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो आप लोग नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा। वो कहां से, आप जैसे ही नीचे जाएंगे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी।
ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। जयत संस्कृतम, जयत भारतम।